Hello everyone, welcome to Unacademy JEE YouTube channel. I am Jayant Nagda, your JEE coach. आज के इस लेक्चर में हम बहुत ही इंपॉर्टेंट छोटे-छोटे टॉपिक्स पढ़ने वाले हैं बच्चों। आज के इस alternating current के लेक्चर में Power, Power कितनी डिलीवर्ड होती है किसी भी सिचुएशन में, एवरेज Power क्या होता है, Choke Coil कैसे वर्क करता है, ट्रांसफार्मर जिस पे बेस्ड बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चंस JEE एडवांस में भी आए हुए हैं, और AC Instruments पे ऑफन JEE मेन में क्वेश्चंस आते रहते हैं। You watching the one and only Unacademy JEE YouTube channel. अगर आप इस चैनल पे पहली बार आ रहे हैं, मेक श्योर रेगुलर रहें। Regularity is the key to success. जितने भी अपने स्टूडेंट्स इस चैनल से जुड़े हैं, डेफिनेटली उन्होंने अपनी लाइफ में मचाया है। जैसे कि ऑल इंडिया रैंक 1 एंड लॉट्स ऑफ 100 परसेंटाइल बच्चे यहाँ पे इस चैनल से शुरुआत करके स्कोर ऑलरेडी कर चुके हैं। तो if you also aspire to learn physics, chemistry, maths with the highest of level and crack JEE और नीट एग्जाम्स, तो यस, आप इस चैनल पे आए हैं तो रेगुलरिटी मेंटेन करें। Alternating current चैप्टर हम लोग पढ़ रहे हैं। Alternating current चैप्टर में एक बार रिवाइज कर लें हमने किस तरह की चीज़ें ऑलरेडी सीख ली है। तो बच्चों आपको याद होगा कि किस तरह से हमने AC सर्किट सॉल्व करना सीख लिया है। AC सर्किट्स में आपको गिवन रहता है कि किस तरह का वोल्टेज है और आपको निकालना रहता है किस तरह का करंट होगा, राइट। में फेज एंगल की वैल्यू हम अलग-अलग सिचुएशंस में ऑलरेडी निकाल चुके हैं। इनफैक्ट हमने कल एक बहुत ही इंटरेस्टिंग अभ्यास भी किया था जिसमें बहुत सारे क्वेश्चंस जो कि छोटे कंसेप्ट्स हैं, मतलब JEE मेन लेवल के कंसेप्ट्स हैं, लेकिन यस कई बार बहुत ही तिकड़म वाले क्वेश्चन हो जाते हैं और फाइव की वैल्यू उसमें five by two minus five by two ऐसे कुछ क्वेश्चंस हमने कल के अभ्यास में किए थे, राइट। तो यस, आपके पास ईएमएफ गिवन है, आपके पास करंट निकालने का तरीका मालूम है। अब बच्चों इमेजिन करना कि एक work done by the source का एक्सप्रेशन हम कैसे निकालते थे। नाउ आपको याद होगा कि करंट इलेक्ट्रिसिटी चैप्टर में हमने बैटरी का वर्क डन निकाला था, work done by the battery इस हेडिंग के अंडर उसे हमने स्टडी भी किया था। तो यहाँ पे भी वही हो रहा है, एक तरह से AC सोर्स भी एक बैटरी है जिसके थ्रू लेट से dt टाइम में एक dq करंट चला जाता है, है ना, dq चार्ज चला जाता है। dt टाइम में एक dq चार्ज अगर चला गया तो क्या उस dt टाइम में बच्चों वर्क डन की वैल्यू dw को v इंटू डी क्यू लिख सकते हैं हम लोग, है ना। हेडिंग बना देना power in AC circuits, power का एक्सप्रेशन डिराइव करेंगे, डेफिनेटली उस पर जो क्वेश्चंस आते हैं उस टाइप के क्वेश्चंस करेंगे। कैसे हैं बच्चों, all excited? Yes yes, hello Gulshan, Prince, good afternoon, brain, सभी को लव बहुत सारा। बट यस बच्चों लिखना चालू करें, लिखना बहुत ही इंपॉर्टेंट है AC चैप्टर में स्पेशली। तो yes, work done in small time frame, जिसमें देखो वी पोटेंशियल डिफरेंस के थ्रू, है ना, वी पोटेंशियल डिफरेंस के थ्रू अगर डी क्यू चार्ज चला जाता है तो इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में अपन सीखते थे कि अपने को क्यू चार्ज डेल्टा वी पोटेंशियल डिफरेंस से अगर लेके चलना है तो वर्क डन कितना होना था, क्यू डेल्टा वी। यहाँ पे चार्ज कितना है, छोटा चार्ज है, पोटेंशियल डिफरेंस उस इंस्टेंट पे है ना, किसी भी इंस्टेंट पे potential difference across the source change हो रहा है, इस तरह से चेंज हो रहा है, तो यही वी, यही वी वाली वैल्यू है ना, यही वी वाली वैल्यू। और देखना डी क्यू को अपन आई डी टी लिख सकते हैं, तो ये एक्सप्रेशन आपके सामने क्या बन जाता है, ध्यान देना एक बार। वी की ये वाली वैल्यू मतलब उस इंस्टेंट पे जो वैल्यू है वो V naught sine omega T है, एंड करंट की वैल्यू क्या है, तो याद करो, जिनको याद नहीं आ रहा है, जिनको थोड़ा सा तकलीफ हो रही है समझने में, मैं कह रहा हूँ कि इलेक्ट्रोस्टैटिक्स से तो वर्क डन अपन ने सीखा ही था क्यू डेल्टा वी, साथ ही साथ D W by D T मतलब power in any source, power in any situation was V into I है ना, वी इंटू आई तो याद ही होगा आपको, आई इंटू वी एक स्टैंडर्ड एक्सप्रेशन है Power का। करंट इलेक्ट्रिसिटी में भी सीखा था, यहाँ पे भी सीखना है ऑफकोर्स। देखना करंट की भी वैल्यू किसी भी इंस्टेंट पे sine omega T plus phi इस तरह से वेरी कर रही है, डी टी इतना हमने लिख दिया है। तो ये क्या है बेटा अपना डी डब्ल्यू है ना। Let's try to find out work done in one time period है ना। एक चीज़ फाइंड कर रहे हैं अपन यहाँ पे, power in AC circuits और एवरेज Power पहले निकालेंगे हम। जैसे हमने एवरेज करंट का कंसेप्ट किया था वैसे ही अपन एवरेज Power निकालने वाले हैं यहाँ पे। उसके लिए work done in one time period निकालना है अपने को। ऑफकोर्स इस एक्सप्रेशन को आगे जाके हम इंटीग्रेट करेंगे, बट इंटीग्रेट करने से पहले क्या आप इसे लिख रहे हैं ना बच्चों, साइन ए प्लस बी का फॉर्म है यहाँ पे, sine omega T plus phi को मैं लिख रहा हूँ sine omega T cos phi plus cos omega T sine phi, ठीक है जी। डी टी मत भूल जाना, कई बार जब भी आप इंटीग्रेशन के क्वेश्चंस करते हैं वो डी एक्स या डी टी को आ, भूल जाते हैं पीछे किसी स्टेप पे, तो वो नहीं करना है, यस लिखते चलना है। तो यहाँ पे देखना है कि इंटरेस्टिंग एक्सप्रेशन आ गया है जो कि दो टुकड़ों में मैं डिवाइड कर सकता हूँ, जिसे हम दो पार्ट्स में बच्चों डिवाइड कर सकते हैं। एक पार्ट में देखना आपके पास कॉस फाई तो कांस्टेंट है but sine square omega T आ रहा है, राइट। एक पार्ट में साइन स्क्वायर ओमेगा टी आ रहा है और एक और आपके पास वी नॉट आई नॉट को अगर मल्टीप्लाई कर दे, साइन फाई है आपके पास, तो sine omega T cos omega T है ना। ये sine omega T cos omega T वाली चीज़ को जब इंटीग्रेट करेंगे तब क्या आएगा, we are ready to integrate this now on both sides बच्चों। तो थोड़ा सा ध्यान देना, एक बार लिखना छोड़ देना, क्या आपके पास इस तरह का एक एक्सप्रेशन आएगा और क्या इस एक्सप्रेशन में जब हम इंटीग्रेट करेंगे बेटा, ठीक है, तो इस इंटीग्रेशन की वैल्यू और इस इंटीग्रेशन की वैल्यू आपको ऑलरेडी मालूम है, स्पेशली जब हम ज़ीरो से टी में इंटीग्रेट कर रहे हैं। यस मालूम है तो लाइव चैट में लिखेगा, और यस इसे नोट डाउन करते रहिए, ठीक है।
यस, हेलो अंतर्यामी, हेलो आकांक्षा, सभी को गुड आफ्टरनून। यार सबके कमेंट्स देख रहे हैं मुझे, पंकज, स्मिता, हर्षदा, यस बच्चा। तो देखो इसको इंटीग्रेट कर रहे हैं नेक्स्ट पेज पे, बट यहाँ तक अगर आप समझ गए हैं तो sine square omega t one, sine square omega t function आ रहा है और sine omega t cos omega t function आ रहा है, राइट। तो जो sine omega t cos omega t है इसे मैं क्या लिख पाऊंगा, sine omega t cos omega t को मैं sine two omega t by two लिख सकता हूँ। Sine of two omega t by two लिखा जा सकता है क्या बच्चों इसे? Sine of two omega t by two, हमने sine omega t cos omega t को अगर लिख दिया है और उसे अब हम इंटीग्रेट करने वाले हैं फ्रॉम जीरो टू टी, जीरो से टी। तो ये सारी वही स्टेप से देखना, पीछे जो अपन ने लिखी है उसको फिर से एक बार रिवाइज कर लेते हैं कि v into I D T को अगर हमने एक्सपांड कर दिया, v into I D T कितना है, work done in small time d t, तो एक्सपांड कर दिया तो यहाँ पे एक टर्म आ रही है साइन स्क्वायर वाली, एक आ रही है sine two omega t by two, है ना, sine two omega t by two, और ये बात आपको समझ में आ रही है, ठीक है, मस्त, कोई दिक्कत नहीं। तीन चार स्टेप्स हैं, उसके बाद आपको सब कुछ चीज़ें एकदम अलग लेवल पे समझ में आएगी। तो वर्क डन निकालने के लिए I am doing the integration here, you all please tell me कि साइन स्क्वायर ओमेगा टी का इंटीग्रेशन कितना आता था जीरो से टी में। Sine square omega t d t का जीरो से टी में बच्चों, है ना, लिमिट क्या ले रहे हैं अपन, एक टाइम पीरियड में, एक साइकिल में, एक कंप्लीट साइकिल में, और उसी में, उसी साइकिल में अगर मेरे पास आ, sine of two omega t भी है, उसका इंटीग्रेशन क्या रहेगा बरखुदार, जल्दी से बताएं दोनों का इंडिविजुअल, पहली टर्म या दूसरी टर्म ऐसा करके आप लाइव चैट में लिख सकते हैं। The first term is going to get, हाँ जीरो तो किसका होने वाला है, यहाँ पे जीरो लिख रहे हैं आप, जीरो किस सिचुएशन का होने वाला है, तो साइन टू ओमेगा टी वाली चीज़ का जीरो होने वाला है। देखो यहाँ पे ये चीज़ शून्य हो जाएगी, कैसे जीरो हो जाएगी, क्योंकि साइन टू ओमेगा टी या इवन साइन ओमेगा टी एक सिमेट्रिकल फंक्शन होता है, जितना पॉजिटिव में जाता है उतना ही नेगेटिव में जाता है। तो किसी भी साइन के ओमेगा टी फॉर्म को जीरो से एन टी यानी कि integral multiple of time period में इंटीग्रेट करते हैं तो वो जीरो आता है। ये हमने कब सीखा था, ये हमने lecture number two, lecture number two of AC में सीखा था, जहाँ पे आरएमएस और एवरेज वैल्यू अपन ने निकाली थी। तो ये तो एवरेज के केस में आया था, आरएमएस के केस में एक और एक्सप्रेशन आया था, जीरो से N t sine square k omega t form है, वो कितना देती है बच्चों, वो देती है टी बाई टू, है ना। कई बच्चे वन बाई टू लिख देते हैं, बट प्लीज नोट दैट कि अपन ने जब भी साइन स्क्वायर ओमेगा टी को जीरो से टी इंटीग्रेट किया था वो टी बाई टू आया था। जाकर लेक्चर नंबर टू देख लेना, है ना। जिन बच्चों ने नहीं देखा, वैसे तो सभी ने देखा है, बट उनको ये लेक्चर नंबर टू में बताया हुआ था। और देखो इन जनरल क्या हो रहा है, जीरो से N t sine square k omega t या कॉस स्क्वायर के ओमेगा टी दोनों सिमिलर फंक्शन है। साइन स्क्वायर या कॉस स्क्वायर फंक्शन का जीरो से एन टी यानी कि एन टाइम्स टाइम इंटरवल ले ले तो एन टी बाई टू आता है बच्चों।
एग्जाम्पल कि जीरो से थ्री टी होगा, ये तो एवरेज वैल्यू होगी, बट जीरो से थ्री टी होगा तो थ्री टी बाई टू आ जाएगा, है ना। जीरो से थ्री टी होता है यहाँ पे, जीरो से थ्री टी होता तो यहाँ पे थ्री टी बाई टू हो जाता। ये बात सभी को क्लियर है क्या? अच्छा एक और बात बताओ कि जब ये चीज़ आपने पहले देखी थी लेक्चर टू में तब समझने में दिक्कत हो रही थी, लेकिन अब अपन ने इस पर क्वेश्चंस भी कर लिए हैं, हमने last week R M S average का भी अभ्यास किया, तो अभी समझ में आ रही है चीज़ें, राइट? कैसे हाफ हो जाता है फिर एवरेज। देखो तो एक बार तो आप टी बाई टू लिखोगे, एक बार तो उस पूरी चीज़ को आप टी बाई टू लिखोगे जिसकी एवरेज वैल्यू हाफ आ जाती है, उसे बाद में लिखोगे। ध्यान दीजिएगा, ध्यान दीजिएगा कि टी बाई टू यहाँ तक ठीक है, वर्क डन की वैल्यू मेरे पास आ गई है, ठीक है। कोई भी दिक्कत देख लो एक बार, नोट कर लो। Omega means, very good question Gaurav, definitely तू <laughs> तू ac के लेक्चर नंबर फाइव में पहली बार ज्वाइन कर रहा है, ऐसे कई बार आप लोग हरकतें कर देते हैं, ना करें भाई। इसको ये डाउट है कि ओमेगा क्या है, तो लेक्चर नंबर वन से ही हम ओमेगा को देखते आ रहे हैं, डिटेल में वहाँ डिस्कस किया था। इतने तेजस्वी लोग कैसे हैं अपने देश में। चलिए यहाँ पे ध्यान दे बच्चों, क्या ओमेगा कैसे, क्या क्या पूछ रहे हो भाई तुम, ध्यान दो। अपने पास वर्क डन आ गया है V naught I naught cos phi T by two, ये टर्म्स आ गए हैं बच्चों अपने पास, V naught I naught cos phi T by two, ये अगर आ चुकी है अल्टीमेटली। हमने बोला है कि देखना यहाँ पे ये टी बाई टू था, ये इंटीग्रेशन जीरो है क्योंकि सिमेट्रिकल फंक्शन है, जितना पॉजिटिव उतना नेगेटिव, ये सिमेट्रिकल नहीं है ना, यहाँ पे क्या हो रहा है पॉजिटिव वैल्यूज ही होती है, sine square is a positive function. तो if you get total work done in one time period as this, जो if you get total work done in one time period as this, then how much is the average power delivered by the source? अच्छा एवरेज Power क्या होता था, work done per unit time, है ना, और एवरेज Power में क्या कर देंगे, W divided by capital T कर देंगे। तो कैपिटल टी करते से ध्यान देना एक बार, यहाँ पे अलग अलग तरीके से इसको लिखेंगे अपन, ये वन बाई टू रह जाता है, टी कैंसिल हो जाता है, और V naught I naught cos phi into one by two, ठीक है। इसे चाहे आप ऐसे लिख दो, ध्यान दो एक बार, लिख लोगे तुम बट ध्यान दो, इसे एक बार ऐसे लिख दोगे, ठीक है बच्चा। इसे आप V naught by root two और I naught by root two भी लिख सकते हो क्या, देखो यार, इसे आप V naught by root two और I naught by root two में अगर डिवाइड कर लोगे तो आपके पास V naught by root two क्या होता है, V R M S, I naught by root two क्या होता है, I R M S. और ये कॉस फाइव वाला फैक्टर बहुत इंपॉर्टेंट है एवरेज Power के फॉर्मूले के लिए। एवरेज Power को पी बार लिख लें या एवरेज Power को पी एवरेज ऐसे लिख लें, फॉर्मूला ज़रूर लिख लें, फॉर्मूला ज़रूर से लिख लें, डब्बा बना लें ताकि याद रहेगा जब इस पे jee main का क्वेश्चन आएगा, ठीक है। दोनों फॉर्मूले आरएमएस फॉर्म में और वी नॉट यानी कि पीक वैल्यू की फॉर्म में याद रखें, ठीक है। लिखे लिखे लिखे, जल्दी से लिखे, ओके।
ऑलराइट, हाँ जी ठीक है, एक बार और बता दीजिए गौरव बाबा कि लेक्चर 5 से आप निकल जाओ, लेक्चर 1 से देखो बच्चा। हम्बली रिक्वेस्ट यू कि ac जैसे टॉपिक्स में देखो, ई एम आई ac ये क्या है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म के एंड के टॉपिक है। तुम एक बार समझने की कोशिश करो, तुम रोटेशन के एंड के लेक्चर में जाके एक्सपेक्ट कर सकते हो कि पूरा रोटेशन तुम्हें समझ में आ जाएगा। तुम एक्सपेक्टेशन ही गलत सेट कर रहे हो अपने आप से भी, इम्प्रैक्टिकल है। यार लेक्चर 5 में तुम्हें ओमेगा नहीं पता तो यार क्लियरली लेक्चर 1 नहीं देखा, आप प्लीज़ लेक्चर 1 से देखें और दोबारा दोबारा चौबारा वीडियो है, कितनी भी बार देख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये फॉर्मूला है, इस पर थोड़ा सा गहन अध्ययन करेंगे बच्चों हम यहाँ पे। V naught I naught by two को V R M S I R M S भी लिखा जा सकता है, ये बात सभी को क्लियर हो रही है। लिख के लिखें कि V naught by root two, I naught by root two दोनों ही V R M S I R M S लिखी जा सकती है। R M S average velocities, R M S average values अपन ने पीछे सीखी थी। तो ध्यान देना, अभी ध्यान देना बच्चों। तो देखो, या तो इसको आप एवरेज Power बोल दो या इसको आप वर्चुअल Power बोल दो, क्योंकि याद करो अपन ने आर एम एस के टाइम पे भी वर्चुअल वर्ड यूज़ किया था। वर्चुअल मतलब कि एग्जैक्टली तो ये नहीं है, बट ऑन, uh, ओवरऑल लेवल है ना, Power की जो एक ओवरऑल एक टाइम पीरियड में वैल्यू आ रही है, एवरेज वैल्यू या वर्चुअल वैल्यू या अपेरेंट वैल्यू है ना, अपेरेंट Power भी इसी को कहते हैं। कभी किसी क्वेश्चन में है ना, बहुत सारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स होते हैं, ये एकमात्र नहीं है, उनमें ये लैंग्वेज भी अगर आती है आपके पास कि अपेरेंट Power कितनी है, आप ये फॉर्मूला यूज़ कर पाएंगे। फॉर्मूला सभी को क्लियर है बच्चा? फॉर्मूले में कोई भी दिक्कत अपार्ट फ्रॉम गौरव <laughs> ठीक है। और कॉस फाई की वैल्यू देखो क्या है, this cos phi is a very important term known as power factor ना। अब इस पे कॉस फाई पे थोड़ी चर्चा करेंगे। कॉस फाई है क्या, पहली बात तो आपने tan फाई निकालना सीख लिया था, फेजर डायग्राम बना के tan फाई निकालना सीख लिया था, तो उसी फेजर से मुझे बताओ बच्चों कॉस फाई कितना आएगा। आपने एक फेजर डायग्राम बनाना सीखा था अभी पिछले दो लेक्चर्स में, और उसमें अगर फाई आपको निकालना आ रहा है, कॉस फाई कितना होगा बालक, कॉस फाई कितना होगा? यहाँ वी आर हुआ करता था, यहाँ पे V L minus V C वगैरह हुआ करता था। But if you look at any phasor, cos phi is V R by V, यानी कि I R by I Z, यानी कि R by Z. R by Z cos phi भी लिख लेना फॉर्मूले के जस्ट बाद। Cos phi is known as power factor. Okay, तो टेंथ क्लास में आप टेंथ में हो और फिर लेक्चर 1 से देखे हो कि नहीं ये भी बताना।
It's a good thing that tenth class में भी अपने तो कुछ बच्चे या नाइन्थ क्लास में, बताता हूँ एग्जाम्पल्स देता हूँ, कुछ बच्चे नाइन्थ क्लास से ही ये कंटेंट देख रहे हैं क्लास ट्वेल्थ का, है ना। तो that is the real power, that is the real democracy. In fact आप जिस लेवल पे हैं एक्चुअली में उसी लेवल का कंटेंट देख पा रहे हैं आज की डेट, है ना। तो उसी के लिए एक थम्स अप हो जाए। कोई बच्चा अगर नाइन्थ क्लास में ट्वेल्थ का समझ पा रहा था, ऑलरेडी नाइन्थ में पढ़ चुका है, टेंथ में तो उसने ओलंपियाड लेवल की चीज़ें पढ़ ली थी और इलेवेंथ ट्वेल्थ में पता नहीं वो क्या कर रहे हैं, <laughs> क्योंकि उनका ऑलरेडी अगर जेई होता तो सिलेक्शन टेंथ में ही हो चुका होता है। एनीवे, बाकी लोगों को थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स हो जाएगा, वरना हम फिर से मुद्दे पे आते हैं। फार्मूला क्लियर है, कॉस फाई कैसे आ रहा है, आर बाई जेड क्लियर है, cos phi R by Z. हाँ हेलो हर्षित, कैसा है बच्चा? बस तेरा नाम बोला मैंने। या देखो R by Z cos phi की वैल्यू थोड़ी सी इंपॉर्टेंट हो जाएगी, स्पेशली आप कुछ एग्जाम्पल्स देखो, है ना, एग्जाम्पल्स है ये, है ना, ये केसेज हैं, हम केसेस बनाते हैं ना, हर हर फॉर्मूले के बाद कुछ केस स्टडी करते हैं, लिमिटिंग केस एनालिसिस बोलते हैं उसे अपन। केस नंबर वन देखना, आप भी ऐसे ही लिखना है इसे, केस नंबर वन कि एक प्योर रेजिस्टिव सर्किट है। अब याद करो प्योर रेजिस्टिव सर्किट में फाई कितना होता था, जो फेज डिफरेंस होता था between voltage and current, voltage and current pure resistive में कितना होता था, फाई इक्वल टू जीरो। यार कल अपन ने इस पे बेस्ड एटलीस्ट चार क्वेश्चन किए होंगे अलग अलग तरह से, है ना, लैंग्वेज में अलग अलग तरह से कि प्योर रेजिस्टिव है, प्योर इंडक्टिव है, एटलीस्ट ऐसे चार पांच क्वेश्चन किए। उस अभ्यास को देख जरूर लेना, भी आपको एकदम क्लिक कर। लेक्चर फाइव में चीज़ें एकदम तभी क्लिक कर रही जब आप लेक्चर पुराने देख के आ रहे हो और अभ्यास भी देख के आ रहे हो कि हाँ यार प्योरली रेजिस्टिव में फाइव जीरो होता है, और बच्चों फाइव जीरो होता है तो कॉस फाइव कितना हो जाता है, वन। फाइव जीरो होता है कॉस फाइव इक्वल टू वन हो जाता है, मतलब अपन बोल सकते हैं कि उस केस में Power कंज्यूम मैक्सिमम होगा ना, उस केस में प्योरली रेजिस्टिव में एवरेज Power कंज्यूम मैक्सिमम होगा, ये भी बोल सकता हूँ मैं, क्योंकि कॉस फाइव भी मैक्सिमम वैल्यू पे है। Therefore should write it here, therefore P average is maximum, है ना, और मैक्सिमम कितनी हो जाएगी, कॉस फाइव को वन लिख दिया तो अपन ने V naught I naught by two या V R M S R M S ऐसे करके लिख देना है। एक केस ये बनता है बच्चों, एक और केस पे थोड़ा सा और डिटेल में चर्चा करेंगे। केस नंबर टू को देखो, केस नंबर टू को देखो, एक प्योरली इंडक्टिव सर्किट है। याद करो प्योरली इंडक्टिव सर्किट में फेज कितना था और प्योरली कैपेसिटिव सर्किट में फेज कितना था, ना, थोड़ा जल्दी से बताना कि प्योरली इंडक्टिव में फेज कितना था करंट का प्योरली कैपेसिटिव में कितना था, प्योरली इंडक्टिव में माइनस पाई बाई टू तुम बोल रहे हो तो सही जा रहे हो लाइफ में, प्योरली कैपेसिटिव में प्लस पाई बाई टू बोल रहे हो तो सही जा रहे हो लाइफ में। जिन बच्चों को याद नहीं है ये टेबल आप लोग इनफैक्ट प्रिंट करके अपने, अपने स्टडी डेस्क के पास लगा ले बच्चों, है ना। प्योरली रेजिस्टिव में देखो ज़ीरो था, प्योरली कैपेसिटिव में प्लस पाई बाई टू था और प्योरली इंडक्टिव में माइनस पाई बाई टू ये अपन ने डिराइव किए थे, माइनस पाई बाई टू इंडक्टिव में प्लस पाई बाई टू इसमें, है ना। मतलब plus minus pi by two वाले केस में वैसे भी कॉस फाई कितना हो जाएगा, उस केस में कॉस फाई जीरो हो जाएगा and power consume will be zero, ठीक है। केस नंबर टू थोड़ा सा इंटरेस्टिंग है, केस नंबर टू थोड़ा सा, आ, दुर्लभ भी है क्योंकि Power कंज्यूम्ड ही जीरो। आप सोचिए एक टाइम पीरियड में power consume by an inductor a capacitor will be zero, मतलब कि no power, no power is really consumed by a purely inductive या प्योरली कैपेसिटिव सर्किट। यस, आपने ये चीज़ शायद पढ़ी होगी अगर आपने ये टॉपिक स्कूल में पढ़ा है तो। इस चीज़ की बहुत सारी एप्लीकेशंस होती हैं कि किसी भी इंडक्टिव सर्किट, अच्छा केसेस लिख लेना, किसी भी प्योर इंडक्टिव सर्किट और प्योर कैपेसिटिव सर्किट की बात कर रहे हैं अपन, केस टू की बात कर रहे हैं देखो, तो फाई की value plus minus pi by two होने वाली इन केसेस में Power कंज्यूम जीरो होगा क्योंकि कॉस फाई जीरो हो जाता है, राइट। Power कंज्यूम जीरो का, um, रियल मीनिंग क्या है कि आप इंडक्टर यूज़ करें, कैपेसिटर यूज़ करें, उनमें कोई Power कंज्यूम नहीं होगी, average power consume will be zero. And इस फैक्ट को पता अपन कहाँ यूज़ करते हैं, या आप थोड़ा सोचो, है ना, इस फैक्ट को आप कहाँ यूज़ करते हो, थोड़ा सा सोचना। क्वेश्चन नंबर वन मीनवाइल कर देना। These are some like thirty seconds questions, thirty second के क्वेश्चंस हैं ये सारे, इन्हें भी कर लेते हैं बच्चों। Alright, pi by two, yes yes, ठीक है, एवरेज Power ऑफ कोर्स। तो यहाँ पे circuit has a resistance of बारह ओम, इम्पीडेंस दे रखी है, Power फैक्टर निकालो बच्चों। ऐसा नहीं है कि दो हज़ार पाँच में ये क्वेश्चन आया, ये क्वेश्चन मतलब आम तौर पर बहुत सारे जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम होते हैं, अब jee mains में तो ऐसे क्वेश्चन आते ही हैं, बट अभी अब मान लो कि बहुत सारे जो स्टेट लेवल के सी टी एग्ज़ाम होते हैं, प्राइवेट कॉलेजेस के एंट्रेंस एग्ज़ाम्स होते हैं, उस तरह के क्वेश्चन बड़े कॉमन हैं। किसी को Power फैक्टर पता ही नहीं, उसने ये लेक्चर देखा ही नहीं, ऑब्वियसली उसको नहीं आएगा, बट आई होप आप लोगों को आ चुका है क्योंकि रेजिस्टेंस की वैल्यू बारह है, इम्पीडेंस की वैल्यू पंद्रह है। आई होप सभी को पॉइंट एट आंसर आ चुका है बच्चा, four by five point eight answer B सभी ने लगा दिए हैं। नंदिनी, राजीव, राजलक्ष्मी, वेदांत, अरविंद सभी ने लगा दिया। क्वेश्चन नंबर टू पे आइए जल्दी से। नंबर टू का भी आंसर फटाफट से, थोड़ा फटाफट से कर दें।
क्वेश्चंस थोड़े ऑब्वियस से हैं, शुरुआती क्वेश्चन हैं, वार्म अप क्वेश्चंस हैं, वार्म अप क्वेश्चन में जल्दी आंसर किया जा सकता है ना। In an AC circuit voltage applied अगर ये है, करंट देखना कैसे है, minus omega t minus pi by two. इसी से हिंट मिल रही है कि, कि किस तरह का सर्किट है बच्चों। सर्किट कौन सा ये भी बताना मुझे, pure capacitive, pure inductive, pure resistive, किस तरह का सर्किट है ये भी लाइव चैट में मुझे बताना इस इक्वेशन को देखकर, क्योंकि कल भी ऐसे क्वेश्चन अपन ने किए थे, याद करो प्रैक्टिस Session में। और Power कंज्यूम्ड इस केस में ऑब्वियसली क्या होगा, Power कंज्यूम्ड इस केस में ऑब्वियसली, अ, जीरो होगा, है ना। कि Power या एवरेज Power की अपन बात कर रहे हैं, you will write V naught I naught by two cos 90 degree या cos of minus 90 degree, all and all this is zero, है ना। तो ये एग्जाम्पल हुआ, ये वाला कौन सा है, purely inductive, Akanksha is right, purely inductive में माइनस पाई बाई टू होता था फेज, अभी मैंने आपको बताया। माइनस पाई बाई टू किसमें होता है भाई, minus pi by two purely inductive में होता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है बच्चों, है ना। तो ध्यान दीजिए यहाँ पे कुछ छोटी छोटी आप टर्म्स हैं, छोटे छोटे कंसेप्ट्स हैं। इनफैक्ट यहाँ पे ac चैप्टर में जस्ट लाइक करंट इलेक्ट्रिसिटी बहुत सारे छोटे छोटे कंसेप्ट्स हैं जिन पे बेस, जैसे Power फैक्टर एक हो गया, Power फैक्टर पे एक दो क्वेश्चन अपन नहीं करते तो दिमाग में उतना नहीं घुसता। आप मुझे मतलब फ्रैंकली बताओ यार, अगर हम Power फैक्टर के फॉर्मूला लिख के छोड़ देते और इस पे एक क्वेश्चन भी ना करते तो क्या Power फैक्टर का टर्म क्लियर होता तुम्हारे दिमाग में? क्या तुम्हारे दिमाग में ये भी बात क्लियर होती कि Power फैक्टर कभी भी वन से बड़ा नहीं हो सकता, Power फैक्टर कॉस फंक्शन है, always less than equal to one होगा तो वन से तो बड़ा नहीं होगा। यार ये चीज़ें सवाल करने से ही क्लियर होती है। तो बच्चा अगर ये सोच रहा है कि यार मैंने थ्योरी तो पढ़ लिया, मेरे से क्वेश्चन नहीं हो रहे हैं, now so many of you are in that state because you have recently started to give mock test, mock test में नंबर नहीं आ रहे, क्वेश्चन खुद से करते तो होते नहीं है। क्यों भाई? तुम कंफर्ट जोन में थे अभी तक। तुमने अभ्यास अगर अटेंड किया तीन महीने भी, दो महीने भी, मैं तो कहता हूँ एक महीना भी रेगुलरली प्रैक्टिस सेशंस अपने अटेंड किए अगर आपने, आपको ये सारी चीज़ें मस्का क्लियर होती है। ठीक है, जो बच्चे उस स्टेट में नहीं है प्लीज़ आए, एक महीने की बात होती है। ये फॉर्मूले अलग चीज़ होती है, फॉर्मूले की एप्लीकेशन अलग चीज़ होती है। JEE all these competitive exams are about the application part, not about form. फॉर्मूले तो आप बोर्ड में भी रट के जाते हो, उसमें भी वैसे भी आजकल एमसीक्यू आ रहे हैं। तो ध्यान देना, छोटी छोटी टर्म्स हैं। Wattless component of current.
एक सब हेडिंग बनाएं, वाटलेस कंपोनेंट ऑफ करंट, है ना। ये एक क्वेश्चन आ सकता है आपको कि find the wattless component of current, equations दे रखी होगी, आई और वी की इक्वेशंस दे रखी होगी। तो आपको पता है कि देखो आई तो हमेशा क्या होता है, या आई और वी के बीच में कोई एंगल फाई होता है, राइट। तो ये बात पता है कि phi is the phase angle between current and voltage. अब यहाँ पे देखना वोल्टेज के बीच में, वोल्टेज के साथ में वी और करंट के साथ में वी लिखा है, तो this is nothing but the RMS value. V जब भी लिखा है मतलब वो वर्चुअल वैल्यू की बात कर रहे हैं, वर्चुअल वैल्यू ही आरएमएस वैल्यू भी होती है। RMS value, virtual value, effective value, ये तीन अपन ने टर्म्स पढ़े थे सेकंड लेक्चर में। कहीं पे वी लिखा होगा, कहीं पे आरएमएस लिखा होगा, कहीं पे इफेक्टिव भी लिखा होगा। तो ध्यान देना इस तरह का फेजर डायग्राम है, और इस तरह का फेजर डायग्राम अगर है तो हम क्या यहाँ पे करंट के दो कंपोनेंट बना सकते हैं। ध्यान देना अभी यहाँ पे इस करंट के सपोज हम दो कंपोनेंट बनाते हैं, एक है आई वी कॉस फाई, है ना, एक है आई वी साइन फाई। अब इंटरेस्टिंग बात यह है कि करंट तो होता है स्केलर, <laughs> करंट तो होता है स्केलर, तो उसके कंपोनेंट की बात करना ही थोड़ा सा अनुचित सा है। लेकिन क्योंकि हमने फेजर कंसेप्ट पढ़ा है रिसेंटली, मतलब current is being represented as a vector, it is not a vector but it is being represented as a vector, ताकि चीज़ें आसान हो। अब देखना चीज़ें आसान कैसे होती है, इन दोनों का मल्टीप्लिकेशन, बच्चों इन दोनों टर्म्स का मल्टीप्लिकेशन ही एवरेज Power है। Will it be right if I write that average power consumed in a circuit is voltage, voltage की भी RMS value multiplied by component of current in the direction of voltage. बड़ा interesting choice of words use कर रहा हूं मैं, तो ध्यान देना कि average power consumed in a circuit is RMS voltage multiplied by component of RMS current in the direction of EMF. That component is cos component of course. And if that component is appearing in the power का formula, अगर वो component power के फॉर्मूले में अपीयर हो रहा है, तो जो दूसरा कंपोनेंट है जो कि परपेंडिकुलर कंपोनेंट है, जो Power में कंट्रीब्यूट नहीं कर रहा है, नॉट कंट्रीब्यूटिंग टू Power है ये, है ना, इसका कंट्रीब्यूशन टू Power है क्या? There is no contribution to power for this component, hence it is known as wattless component of current. चमक रहा है, wattless component of current मतलब no contribution to power. IV sin theta is wattless component of current. कुछ जगहों पे आपको ये चीज़ पूछ ली जाएगी, what is the wattless component of current, या वाइवा में ही पूछ लिया गया कभी, हु नोस। आप क्या बोलेंगे, I R M S into sine phi, phi क्या है, फेज एंगल, साइन फाई की वैल्यू क्या होगी, जैसे कॉस फाई आपके पास आर बाई जेड था, साइन फाई भी आप निकाल सकते हैं, ठीक है, ओके। तो नाम भी इसका समझ में आया, वॉटलेस क्यों है ये। और देखो ऐसे पढ़ोगे तो चीज़ें याद भी रहेंगी, एक बार लिख लो इसे, ऐसे पढ़ोगे तो चीज़ें याद भी रहेगी कि अच्छा एक कंपोनेंट तो Power के फॉर्मूले में अपीयर कर रहा है, कॉस वाला कंपोनेंट Power के फॉर्मूले में अपीयर कर रहा है, तो साइन वाला कंपोनेंट वॉटलेस हो गया, मतलब not really contributing to the power in a circuit, ठीक है। लिखना है तो फटाफट लिखना है यार, है ना, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें बताने को आज के लेक्चर में, तो आपको थोड़ा फटाफट ही शॉर्ट में लिखना है, बड़ा बड़ा नोट्स नहीं बनाना है, ठीक है, ओके। वॉटलेस, कुछ बच्चे यहाँ पे स्क्रीनशॉट लेते हैं, हमें अच्छे से पता है तुम्हारी हरकत। कुछ बालक यहाँ पे पॉज करके स्क्रीनशॉट ले लिया, नोट्स में हो गया, नहीं, ऐसा नहीं करना है। कि स्क्रीनशॉट लेने में जो आपका दिमाग लग रहा है वो ज़ीरो है, और आप जो लिख के नोट कर रहे हैं उसमें दिमाग लग रहा है। तो दिमाग के लिए आप, दिमाग के विकास के लिए आप स्क्रीनशॉट नहीं, नोट्स बनाएंगे, शॉर्ट नोट्स बनाएंगे, वो भी राइट। शॉर्ट नोट्स मतलब फटाफट बनाएंगे ताकि ज़्यादा टाइम भी, एक घंटे के लेक्चर में तीन तीन घंटे नोट्स नहीं बनाना है। एक घंटे का लेक्चर, उसमें बच्चा बैठ के मज़ेदार मस्त हैंड राइटिंग में कलरफुल कलर से तीन घंटे नोट्स बना रहा है, तो फिर आपका जेई होगा दस साल बाद, ठीक है। चलेगा क्या? नहीं करना है ऐसा। तो आई वी साइन फाई मतलब कि वर्चुअल करंट का sine component is known as wattless component. This component, the wattless component, we have studied this, and please see के how, uh, the wattless component is actually the current in case of pure inductive and pure capacitive circuit. तो कुछ एप्लीकेशंस पे आते हैं, रियल वर्ल्ड एप्लीकेशंस है। मैं बोल रहा हूँ, देखो अभी तक ये अपन, अपन पढ़ चुके हैं कि average power for pure inductive या प्योर कैपेसिटिव सर्किट जीरो है। Do you agree with this? Pure inductive pure capacitive circuit में माइनस पाई बाई टू और प्लस पाई बाई टू का फेज एंगल होता है रेस्पेक्टिवली, तो Power जीरो है, मतलब नो लॉस ऑफ एनर्जी हो रहा है उसमें। क्या अपन बोल सकते हैं कि किसी भी सर्किट में इंडक्टर और कैपेसिटर के अक्रॉस कोई भी Power कंज्यूम नहीं होगा? अगर आप ac यूज़ कर रहे हो घरों में, जैसे ac यूज़ होता है, प्योर इंडक्टिव सर्किट है, प्योर कैपेसिटिव सर्किट है, तो उसके थ्रू जो भी करंट होगा, देखो करंट तो होगा, प्योर इंडक्टिव प्योर कैपेसिटिव में कोई भी Power डिसिपेट नहीं होगा, यानी कि उसे आइडल करंट भी बोलते हैं, वॉटलेस करंट भी बोलते हैं। तो इस करंट को अपन आइडल करंट भी बोलते हैं, है ना, आइडियल नहीं, आइडल भाई बैठा हुआ है, आइडल मतलब वेला है। क्यों भाई? क्योंकि ये कंट्रीब्यूट नहीं कर रहा है ना Power में, तो ये आइडल करंट है, वॉटलेस करंट।
तो इसी वजह से hence L and C are most suitable for controlling current in AC, है ना। करंट को कंट्रोल करना पड़ता है कई बार, करंट किसी इक्विपमेंट में, इंस्ट्रूमेंट में बहुत ज़्यादा चला जाए तो वो उड़ जाएगा, है ना। ऐसी लैंग्वेज अपन यूज़ करते हैं। जैसे आपको पता है पंखे में और टीवी में ऐसे बहुत सारी जगहों पे क्या होता है, जो करंट अवेलेबल है पावर, अ, सप्लाई से वो का, काफ़ी ज़्यादा है, उसे कंट्रोल करने के लिए हम इंडक्टर और कैपेसिटर ही यूज़ करते हैं। अब आप में से कितने बच्चों को पता है कि फ़ैन में हम कैपेसिटर यूज़ करते हैं, कई बार वो कैपेसिटर ख़राब हो जाता है। इनफैक्ट जो आजकल के छोटे वाले मॉडर्न डे रेगुलेटर्स हैं वो कैपेसिटर ही होते हैं। उस कैपेसिटर को आप बढ़ा के कम करके क्या कर रहे हैं, कंट्रोल क्या कर रहे हैं, अमाउंट ऑफ करंट, करंट से आपको फ़ैन की स्पीड कंट्रोल हो रही है। ये बातें आपको आज समझ में आ रही है। तो एक बहुत प्राइम एग्जाम्पल लेते हैं, Choke Coil का एग्जाम्पल लेते हैं। किसी ने अगर पुराने ज़माने की ट्यूब लाइट्स कभी देखें ध्यान से, उन ट्यूब लाइट्स के बीच में इस तरह का एक बड़ा सा, है ना, और इनफैक्ट काफ़ी हैवी सा एक छोटा सा अपरेटस लगता था जिसे Choke Coil कहते थे। बड़ा हैवी होता था, दिखने में छोटा है बट वो बहुत हैवी होता था। Let me know in the live chat और कमेंट्स अगर आपने ये देखा है। देखा तो डेफिनेटली होगा, बट आपने कभी ये ख़राब हो गया तो इसको जब रिप्लेस करते हैं, इसको उठा के देखा है तो ये बहुत हैवी होता है ना। तो हो तो क्या है, ये कहाँ पे यूज़ होता है, Choke Coil बच्चों हेडिंग बनाना, इसे बोलते हैं अपन Choke Coil, और इसे फ्लोरोसेंट मर्क्यूरी ट्यूब फिटिंग्स के साथ यूज़ किया जाता है ना। तो अभी तो अपने पास, अ, एलईडी ब-, एलईडी लाइट्स है, ट्यूब लाइट्स भी अब एलईडी आने लग गई है, बट डेफिनेटली एक टाइम था नॉट सो लॉन्ग अगो जब हम फ्लोरोसेंट वाली मर्क्यूरी ट्यूब फिटिंग्स को यूज़ करते थे और उसमें ये Choke Coil को यूज़ करते थे। तो कॉइल है मतलब ये क्या, इंडक्टर है। If it is a coil it is nothing more than an inductor, ठीक है बच्चा। और जो ट्यूब है वो इलेक्ट्रिकल रेजिस्टेंस है। तो रेजिस्टेंस और इंडक्टर को आपने यहाँ पे सीरीज कॉम्बिनेशन में देखो लगा रखा होता है, है ना। ये जो आपका बीच में लगा होता है और इसी की वजह से ट्यूबलाइट जलती है, अदरवाइज जलती नहीं, क्योंकि सर्किट इनकम्प्लीट होता है। Choke Coil ख़राब होती है उसको निकाल लेते हैं, सर्किट इनकम्प्लीट है, Choke Coil को लगा देते हैं। और सुनिए यहाँ पे जैसे अभी इंडक्टर है तो इसी की जगह कैपेसिटर भी हो सकता है, है ना। जैसे आपके पास जो फैंस हैं जिनमें कैपेसिटर लगा होता है, एक सिलेंड्रिकल सा कैपेसिटर लगा होता है, उसको भी आप क्या बोल सकते हो, series combination of R and C. R is the resistance part that can be representing any of your appliances, load resistor भी बोलते हैं इसको। और Choke Coil आपने सीरीज में लगा रखी है इस ट्यूबलाइट में, ठीक है। तो आपको क्या पता है कि इस सर्किट में जो करंट की पीक वैल्यू है वो पीक वैल्यू कितनी है, इस करंट की पीक वैल्यू कितनी होगी बच्चों? अगर मैं आपसे पूछता हूँ कि भाई आपको वी नॉट बाय जेड करना है, बट जेड कितना है, इस सर्किट में Z की वैल्यू है under root of R square plus omega square L square बच्चा। यस, प्लीज नोट दैट। अगर आप इस सर्किट में करंट को कंट्रोल करना चाहते हैं तो दो तरीके हैं इस सर्किट में करंट को कंट्रोल क्यों करना है, क्योंकि ज़्यादा करंट भी नहीं चाहिए, ट्यूबलाइट ख़राब हो जाए। करंट को कंट्रोल करने के दो तरीके, एक तो रेजिस्टेंस बढ़ा दो, बट यार उसमें Power कंज्यूम बढ़ जाता है। दूसरा तरीका है इंडक्टेंस बढ़ा दो और उसमें Power ज़ीरो कंज्यूम्ड होता है, तो कोई दिक्कत ही नहीं है अपने पास, क्योंकि अगर हम रेजिस्टेंस बढ़ाएंगे तो नेचुरली बिल ज़्यादा आएगा, और अगर हम इंडक्टेंस बढ़ाएंगे या फैन में जो कैपेसिटेंस है उसे कम करेंगे, क्योंकि वहाँ पे वन बाय ओमेगा सी होता था, कल की अभ्यास फिर से याद करो, वहाँ पे वन बाय ओमेगा सी होता था, तो कैपेसिटेंस को, अ, बढ़ाना पड़ेगा, अ, तब जाके आपके पास में, या कैपेसिटेंस को कम करना पड़ेगा, मैं यहाँ लिख देता हूँ कैपेसिटेंस को कम करना पड़ेगा, तब जाके करंट को कंट्रोल कर सकते हैं। I naught can be decreased using these three ways. ठीक है, तो ये चीज़ समझ में आ रही है क्या तुम्हें? कंसेप्ट समझ में आ रहा है क्या हो रहा है यहाँ पे? ये अपने घरों में भी जो मोस्ट ऑफ द अप्लायंसेस हैं उनमें इंडक्टर या कैपेसिटर आज भी यूज़ होता है। ये ट्यूबलाइट का तो जस्ट एक एग्जांपल है जो आपके सिलेबस में भी है, Choke Coil नाम से, इसे आप Choke Coil करके लिख लें। क्या करना है आपको, सर्किट डायग्राम बनाना है और नेक्स्ट टू इट ये आई नॉट की वैल्यू लिख के ये जस्टिफाई करना है कि रेजिस्टेंस बढ़ाने से नहीं, इंडक्टेंस बढ़ाने से Power को, आ, भी कंज्यूम होने से कम रखा जा सकता है। P will be zero, P will be zero and current can be reduced. देखा है क्या? तो यश ने तो देखा है ये चीज़, है ना। और सी इसमें होता क्या है, इसमें असल में होता क्या है, ये जो Choke Coil होती है ना, इसके अंदर इंडक्टेंस होती है विदाउट रेजिस्टेंस, है ना। Choke Coil को अपन क्या बोलते हैं, इज एन आइडियल इंडक्टर, मतलब कि उसकी रेजिस्टेंस ऑलमोस्ट ज़ीरो होती है, अब एग्जैक्टली ज़ीरो तो हो नहीं सकती, और उसकी इंडक्टेंस होती है, आइडियल इंडक्टर की तरह काम करता है Choke Coil. ठीक है, रेजिस्टेंस ज़ीरो होती है। अच्छा, रेजिस्टेंस को ज़ीरो कैसे कर सकते हैं? इंडक्टेंस, इंडक्टर की रेजिस्टेंस को कैसे ज़ीरो कर सकते हैं? ये जो कॉइल होगी इसके अंदर वो बड़ी थिक होगी, तो coil inside it will be very thick. याद करो solenoid with a thick wire तो हम क्या बोलते थे, आइडियल इंडक्टर बोलते थे, है ना। थिक वायर है, थिकनेस के कारण उसकी रेजिस्टेंस ज़ीरो है।
ठीक है बेटा, तो ये चीज़ आपको समझ में आ गई। आई थिंक मैंने यहाँ, यहाँ पे ये वर्ड्स में लिख भी दिए, जैसे यहाँ पे अपन ने लिखा था पीछे कि ओमेगा स्क्वायर एल स्क्वायर में करंट को कंट्रोल करने के लिए एल को बढ़ाना चाहिए, है ना। कंट्रोल द करंट, वर्ड्स में लिख देना, control the current across the devices. What we use, we use a choke coil, and also inductor does not consume any power. इसके दोहरे फायदे हैं बच्चों, एक तो करंट भी कंट्रोल होगा और Power कंज्यूम भी जीरो होगा, है ना। दो फायदे हैं, तो why not to use it, इसलिए इसको यूज़ करते हैं। बात समझ आ गई? क्वेश्चन करेंगे, देखना यहाँ पे कंसेप्ट है तो कंसेप्चुअल क्वेश्चन बनते हैं। This is obviously a theoretical concept, एक कंसेप्चुअल क्वेश्चन बन सकता है। जेई में आजकल कंसेप्चुअल क्वेश्चन ज़्यादा आ रहे हैं, आपको पता है। जैसे 22 वालों के लिए आधा पेपर थ्योरेटिकल क्वेश्चन से भरा हुआ था, कंसेप्चुअल क्वेश्चंस पे अपनी नज़र ज़्यादा रहेगी इस साल। क्या आंसर आ रहा है बच्चों? तो tell me A B C D जल्दी से बता दो, सोच लिया होगा आपने। डी लिख रहे ज़्यादातर जनता। Any other option? Don't think so. Okay, coil is an instrument, resistance है, इंडक्टेंस भी है। Resistance power loss, no power is lost in inductor, ये सब तो अपने को पता है। Power loss, loss in AC can be minimum, power loss को भी मिनिमम करना है और वही बात है करंट को भी आपको कंट्रोल करना है। You try to keep the inductance high and resistance low, so that power consumed by resistance, देखो Power तो रेजिस्टेंस से ही कंज्यूम होगा। Go back to the power का फॉर्मूला, ये भी Power की एप्लीकेशन है बच्चों। गो बैक टू Power का फॉर्मूला, अपने पास क्या आ रहा था, दो केसेस, या प्योरली रेजिस्टिव सर्किट में मैक्सिमम Power कंज्यूम्ड है। प्योरली रेजिस्टिव सर्किट होता सिर्फ रेजिस्टेंस यूज करते तो काफ़ी बिल आता है as I said, but inductor use करने से एटलीस्ट Power भी उसके अक्रॉस कम है और करंट भी कंट्रोल हो रहा है। That is the main idea कि भाई इंडक्टर क्यों यूज़ कर रहे हैं आप, करंट भी कंट्रोल हो रहा है। D I think is the correct answer, D is an obvious answer. किसी और ने कुछ और तो नहीं लिखा है। सी लिखने वालों, आई डोंट थिंक सी तो किसी भी केस में आएगा। चलिए ट्रांसफार्मर पे आ जाते हैं बच्चों। आज के लेक्चर का दूसरा कंसेप्ट है, एक था Power का कंसेप्ट। Power के कंसेप्ट को सीख कर ही हम ट्रांसफार्मर सीख सकते हैं, जो कि बहुत ही इंटरेस्टिंग कंसेप्ट है, क्योंकि ये चीज़ आपने अपने घर के आसपास ज़रूर देखा है ध्यान से।
गौर से देखिए इस वहशी दरिंदे को। क्या आपने अपने घरों के आसपास इस तरह की कोई उपकरण देखी है बच्चों? क्या कभी-कभी स्पेशली बारिश के टाइम पे इसके अंदर एक बड़ा सा धमाका होते हुए देखा है और आप बोलते हैं कि ट्रांसफार्मर उड़ गया, जैसे कि उसके तो पंख निकल गए हैं और वो उड़ चुका है, बट नहीं, रियलिटी क्या है कि वो काम करना ख़राब हो जाता है किसी वजह से और रिप्लेस करते हैं या फिर उसको रिपेयर करते हैं। ये ज़रूर आपने देखा होगा, खंबे के ऊपर ऐसे चढ़ा हुआ रहता है। ये अपने घरों में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट काम करता है। This is a device for converting high AC voltage जो कि सप्लाई में आ रहा है इनटू लो AC वोल्टेज जो कि अपने घरों में यूज़ हो सकता है। अगर ये यूज़ ना हो तो हाई AC वोल्टेज घरों में पहुंचेगा जो कि जोखिम भरा है, हानिकारक है। यस, ये उल्टा काम भी करता है बच्चों, Power स्टेशंस पे, Power जनरेटिंग स्टेशंस पे लो AC वोल्टेज को हाई में भी कन्वर्ट करता है। तो हाई ac से लो ac, लो ac से हाई ac, दोनों कन्वर्ट करता है। हेडिंग बनाए ट्रांसफार्मर, तो हेडिंग बनाए ट्रांसफार्मर। ट्रांसफार्मर कोई <laughs> वो एक तो आपका एक सीरीज है ट्रांसफार्मर्स का, यहाँ पे इस तरह के पॉट्स होते हैं ट्रांसफार्मर की शेप में, but this is a different setup. So converting लिख लेना, converting high AC voltage into low AC voltage and vice versa. High AC से लो ac कहाँ पे होता है? घरों के बाहर, क्योंकि Power सप्लाई, जो Power सप्लाई आ रही है, अब ध्यान देना बच्चों यहाँ पे इस डायग्राम पे कि Power सप्लाई जो आ रही है वो हाई, हाई ac वोल्टेज है, है ना, ac तो है ही है बट हाई वोल्टेज है। अगर वो Power सप्लाई डायरेक्टली घरों में हम यूज़ नहीं कर सकते हैं तो we use this setup which is inside a transformer, and using this setup we get electricity in homes which has low voltage. Low voltage convert हो गया, हाई वोल्टेज से लो वोल्टेज कन्वर्ट हो गया। मुझे ये बताओ ये डायग्राम देखकर कि किस फिनोमिनन के तहत, किस सिद्धांत के तहत ये हो पा रहा है, है ना। आपको डायग्राम देख के एक हिंट मिलना चाहिए कि how in this example high AC voltage low AC में कन्वर्ट हो रहा है, हाई वोल्टेज लो वोल्टेज में कन्वर्ट होके अपने घरों की बिजली बनती है। तो ऐसा कैसे हो पा रहा है? Look at this diagram very carefully. What is this diagram having? यहाँ पे इस डायग्राम में दो कॉइल्स दिख रही हैं बच्चों आपको। Let's call them primary coil. ये डायग्राम अभी बनाना नहीं है आपको, अभी सोचना है आपको, सोचना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तभी आप समझ पाएंगे चीज़ें ना, सोचे बिना कैसे आएंगे। एक तो प्राइमरी वाइंडिंग है, प्राइमरी कॉइल है।
कॉइल है ना, कॉइल है, और एक और कॉइल है सेकेंडरी कॉइल, और इन तरह की दो कॉइल्स के बीच में ये क्या हो रहा है बच्चों, मैग्नेटिक फ्लक्स के थ्रू क्या हो रहा है, what is this called? Between two coils, if there is a magnetic field from one coil into the another coil, now obviously this is the phenomenon of mutual induction. Mutual induction पढ़ा था आपने ईएमआई में, म्यूचुअल इंडक्शन ईएमआई के लेक्चर 6 में हमने पढ़ा है। जिसने नहीं पढ़ा है पढ़ना ज़रूरी है, क्योंकि ट्रांसफार्मर आप तभी समझ सकते हो। और ध्यान देना बड़ा ही ईजी है। आप यहाँ पे क्या समझ रहे हो यार, एक साइड से तो इनपुट है, है ना, AC Power सप्लाई को तो अपन इनपुट मान लेंगे, उस साइड में प्राइमरी, आ, वाइंडिंग है यानी कि कॉइल 1 है, इसको कॉइल 1 बोल देते हैं, ये फर्स्ट साइड है इनपुट साइड। फिर इस साइड से अपन आउटपुट लेंगे, है ना, सेकेंडरी कॉइल में आउटपुट बनेगा, आउटपुट करंट अपन लेंगे, तो यहाँ पे जो वोल्टेज आएगा वो क्या आएगा, या वो तो ज़्यादा हो सकता है या फिर कम भी हो सकता है, ठीक है ना। इन दोनों में अगर जो मैग्नेटिक फील्ड है वो कॉमन या फ्लक्स कॉमन है ना, दोनों के बीच इसका जो फ्लक्स बन रहा था तो इसमें भी पहुंच पा रहा है, बिकॉज ये this is then iron core. तो ये म्यूचुअल इंडक्शन का कंसेप्ट है। और यहाँ पे ये डायग्राम ऑब्वियसली अब आप बना सकते हो। तो जो ट्रांसफार्मर का आपने एक डायग्राम बनाना है, अब डायग्राम 2 डायमेंशनल बनाना है, ऑब्वियसली ये साइड से देख रहे हैं तो 3 डायमेंशनल डायग्राम नहीं, आपको इस तरह से एक स्क्वायर बक्सा बनाना है, 2 डायमेंशनल डायग्राम बनाना है। ध्यान देना लेफ्ट साइड में इनपुट रखना है, इसमें लेफ्ट साइड में आई वन इनपुट है, है ना, this is the input side बच्चों। Input side usually high voltage होगी बट लो भी हो सकती है, जैसे मैं कह रहा हूँ वाइस वर्सा, एक बार कुछ भी मत लिखो। ये है primary coil, this is the primary side, primary coil. ये वाली प्राइमरी कॉइल में ध्यान देना बच्चा, क्या N one number of turns ले सकता हूँ मैं? फर्स्ट कॉइल है ये, इसमें आई वन करंट है और इसमें N one number of turns है and N two number of turns की सेकेंडरी कॉइल है। दिस साइड इज एस, मतलब सेकेंडरी कॉइल है ना। और बीच में डब्बा क्या है, तो बीच में ये एक अरेंजमेंट आपने बना रखा है of this material known as soft iron. तो सॉफ्ट आयरन का एक कोर है, सॉफ्ट आयरन का एक लैमिनेटेड कोर है, क्योंकि जब आयरन को अगर लैमिनेट नहीं करेंगे तो क्या होगा, यहाँ से करंट यहाँ पे पहुँच जाएगा। तो इमेजिन करो, यहाँ भी देखो साथ में, फिर यहाँ पे आई वन है और आई वन और आई टू कॉइल के बीच में जो मटेरियल आपने रखा है वो क्या, सॉफ्ट आयरन, जो कि कंडक्टिंग नेचर का होता है। Unless and until you laminate this, laminate किए बिना क्या होगा, यहाँ से डायरेक्टली करंट यहाँ पहुँच जाएगा। Now we don't want that, अपन करंट नहीं पहुँचाना चाह रहे, हम क्या पहुँचाना चाह रहे हैं, हम यहाँ से यहाँ तक फ्लक्स पहुँचाना चाह रहे हैं। इसकी वजह से राइट हैंड थंब रूल लगा के, इसकी वजह से जो यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड बनेगा बच्चों तो कोई फ्लक्स बनेगा, वो एज इट इज़ यहाँ पहुँच जाए, एज इट इज़ पहुंचने के लिए टाइट कपलिंग होना ज़रूरी है। एज इट इज़ पहुंचने के लिए दोनों कॉइल्स के बीच में अ वेरी परफेक्ट कपलिंग होना ज़रूरी, के इक्वल टू वन होना ज़रूरी है, और वो अचीव होता है सॉफ्ट आयरन कोर से, ठीक है। तो एक दो शब्द जो यहाँ मैंने फेंके, अगर नहीं क्लिक हो रहे हैं मतलब तुमने ई एम आई नहीं पढ़ा है क्लियरली, आई होप ई एम आई पढ़ा है यार तुमने, ठीक है ना। बनाया डायग्राम, बनाया डायग्राम बना लो एक बार। म्यूचुअल इंडक्शन का कंसेप्ट है। ऑल राइट, डार्क किलर नाम ही गजब है तेरा। ये वो टीचिंग स्किल है बालक जिससे जेई में सिलेक्शन निश्चित है, निश्चित था। मैं तो बोलता हूँ मेरे साथ छः महीने गुजारो, छः महीने एटलीस्ट देने पड़ेंगे क्योंकि सब्सटैंशियल सिलेबस आपको करना ज़रूरी है जेई क्रैक। जिस तरह से मैं ट्रेन कर रहा हूँ, I am I am a trainer, I am a coach actually, that's what I feel about myself. आप लोग एक कोचिंग प्रोसेस में हैं, कभी भी जेई की ट्यूशन नहीं बोलते, आपने नोट किया, कोचिंग बोलते हैं। कोचिंग क्यों बोलते हैं? क्योंकि apart from learning, apart from teaching and learning वाला पार्ट, आपको एक स्ट्रॉन्ग माइंड भी होना चाहिए। जैसे स्पोर्ट्स में होता है ना, बहुत फेलियर्स होते हैं, क्योंकि इनमें, इन, इन, अ, प्रोफेशंस में इतने फेलियर्स होते हैं, स्पेशली स्पोर्ट्स में, है ना, और जो करियर बनाने जाते हैं लोग बॉम्बे जाते हैं सिंगिंग में, है ना, उसके लिए मेंटली बहुत स्ट्रांग होना ज़रूरी है। उसके लिए लगती है कोचिंग, है ना, उसके लिए लगती है लाइक टाइम टू टाइम बच्चों को पॉजिटिविटी देना, टाइम टू टाइम उनको, अ, ढाढ़स बंधाना। आप आओ अपने मतलब रेगुलर लेक्चर्स, निश्चित है आपका जेई में सेलेक्ट। एनीवे, डायग्राम बनाए क्या? ये डायग्राम बनाने के बाद एक बार सुनना यहाँ पे ना, कुछ पॉइंट्स मैं बोलूँगा आपको बुक्स में भी नहीं मिलेंगे, वो पॉइंट्स आप समझ जाते हो तो आप उसे जेई एडवांस लेवल पे एग्जीक्यूट करो। ध्यान देना कि यार आपको प्राइमरी कॉइल में अगर जो वी वन की वैल्यू है और जो ये इंडक्टर में करंट है आई वन की वैल्यू, इनको रिलेट करना है, ठीक है। तो मैं क्या कर रहा हूँ यहाँ पे एक इस तरह का लूप इक्वेशन बना रहा हूँ और क्या बोल रहा हूँ मैं इसे, यार वी वन पोटेंशियल एंड यहाँ से यहाँ तक में V one potential and minus L D I by D T, है ना, या minus L D I one by D T, I will in fact write L one D I one by D T equal to zero लिख सकता हूँ मैं। मैं क्या बोल रहा हूँ ध्यान देना यार, यहाँ पे तो आपने इनपुट दे रखा है ना, इनपुट दिया हुआ है और इस कॉइल में उसकी वजह से कोई करंट है आई वन, ठीक है। तो क्या हम बोल सकते हैं कि this V one will be L one D I one by D T and what is this L one D I one by D T, E M F produced in the coil one. तो जो इनपुट दिया है वही इस कॉइल में ई एम एफ भी बन गया है, जो इनपुट दिया है वही इस कॉइल का ई एम एफ भी बन गया obviously, and that is equal to, uh, minus D phi B by D T, है ना।
ठीक है, तो एक इक्वेशन देखो आपके सामने ये आ रही है, राइट। और इनफैक्ट अपने पास एन वन टर्न्स भी हैं। कितना फ्लक्स हो रहा है, अगर एक कॉइल के थ्रू फ्लक्स फाइव हो रहा है, minus N one D phi B by D T में एक इक्वेशन लिख रहा हूँ। यहाँ तक चीज़ें क्लियर है क्या? ये दो लाइन लिख लो एक बार, है ना। अपने पास वी वन की वैल्यू एप्सिलॉन यानी कि minus N D phi B by D T, minus sign क्या बता रहा है, ऑब्वियसली डायरेक्शन वगैरह। यहाँ पे अपन ने क्या लगाया, फैराडेज लॉ लगाया। इस कॉइल पे अपन ने फैराडेज लॉ लगाया है, ठीक है। सेम चीज़ करेंगे सेकेंडरी कॉइल में, ठीक है। तो प्राइमरी का एक बार लिख लो, सेम चीज़ करेंगे सेकेंडरी कॉइल के लिए भी। देखना सेकेंडरी कॉइल में जो इसके अक्रॉस फ्लक्स आ रहा है, जो इसके जो एन टू टर्न्स के अक्रॉस फ्लक्स आ रहा है, वही आपका आउटपुट है, वही आपका आउटपुट वी टू है। देखना वी टू के लिए मैं क्या इक्वेशन लिख रहा हूँ, यहाँ देखो, देखो वी टू के लिए मैं क्या इक्वेशन लिख सकता हूँ, I can write V two is equal to minus, V two is equal to minus L D I by D T, या एल तो लिखे ही ना क्योंकि अपन डायरेक्टली फाइव की टर्म्स में लिखना चाह रहे हैं इसे। वी टू को मैं लिख रहा हूँ voltage across the inductor to L, या एल लिख लेते हैं, चलो L two D I by D T, but this is equal to what ultimately minus this is, this is equal to, और क्योंकि यहाँ पे अपने को एक साइन का ध्यान रखना है, है ना, यहाँ पे अपने आप को, अपने आप को एक साइन का ध्यान रखना है, तो this is D phi B by D T, same flux आ रहा है, बट यहाँ पे देखना एन टू टर्न्स में आ रहा है, है ना। एक चीज़ नोट करना है यहाँ पे, यही मेन चीज़ है कि यहाँ पे अगर फाइव फ्लक्स है, बट फाइव फ्लक्स क्या है, एक टर्न के थ्रू फ्लक्स, एन वन टर्न्स के थ्रू कितना हो जाएगा, N one D phi B by D T, ठीक है। And that same flux is going through here phi B but through N two turns. मैंने यहाँ पे क्या लिखा, N two D phi B by D T, और ये इक्वेशन और ये इक्वेशन को एक बार इक्वेट करते हैं, अपने पास एक रिलेशन आता है जो कि ट्रांसफार्मर की इक्वेशन है। तो let's do that last step, इन दोनों को इक्वेट कर देते हैं और एक बार आप भी लिख लेना इसे। मैं डायरेक्टली डिवाइड कर देता हूँ वन और टू को। V one by V two is equal to minus of N one by N two. Look at this equation, dividing one and two. और एक बार इसे लिखो फिर इसे समझेंगे, ऑब्वियसली अपन क्वेश्चंस भी करेंगे।
Okay, England is opting to bowl first. Okay fine, okay. <laughs> लोग को आजकल ज़्यादा इंटरेस्ट हो गया है क्रिकेट में, ठीक है। अभी तो सेमीफाइनल फाइनल के लिए बनता है, तो पहले वाले नहीं देखे ना, जेई की तैयारी इंपॉर्टेंट है। फिर आईआईटी में जाके तो स्क्रीन पे, बड़ी स्क्रीन पे मैच देखने का तो मज़ा ही अलग है। बताता हूँ, 2011 में हम लोग तो पास आउट हो चुके थे, बट अभी भी बॉम्बे में रहते थे। तो ऑब्वियसली 2011 में इंडिया वर्ल्ड कप जीता है इन वानखेड़े, तो हम लोग को टिकट तो नहीं मिल पाई इस मोमेंट, बट, uh, क्योंकि उम्मीद ही नहीं थी शायद इंडिया फाइनल, बट चली गई, अच्छा खेला भी। तो हम लोगों ने इमीडिएटली, हम एक जगह पे मुंबई में बड़े मैदान में बड़ी स्क्रीन पे ही देख रहे थे, बट इमीडिएटली हम लोग साउथ बॉम्बे गए। वहाँ पे जो माहौल था, वो जो वाइब्स थी, वो लाइफ टाइम चीज़ थी ना कि भाई Indian cricket team world cup जीत के आपके सामने से जा रही है, और वो चीज़ें यार ज़्यादा इंपॉर्टेंट। उसके लिए हमने सेक्रीफाइस किया, के लिए हमारी, मेरी जेई की तैयारी के टाइम पे मैंने तो मैच नहीं, ठीक है, बाद में एंजॉय कर सकते। चलिए लिख लिया, अभी इसे समझते हैं बेटा। V one by N one, V two by N two और एक माइनस साइन जो कि आप बीच में देख रहे हैं, उसको पहले माइनस को एक्सप्लेन कर लेते हैं। तो ये माइनस साइन क्या बताता है बच्चों, ध्यान देना। ये माइनस साइन एक तो मैं कह रहा हूँ बहुत सारी बुक्स में तो लिखा ही नहीं होगा, ठीक है, बट इसकी एक इंपॉर्टेंस आ जाती है कुछ क्वेश्चंस में। तो ये माइनस साइन ऑब्वियसली आपको क्या बता रहा है कि एक फेज चेंज हो चुका है ना। Negative sign shows that V two is one eighty degree out of phase with V one. V two कैसे बनाएँगे, अगर वी वन देखो मेरे पास ऐसा है ना, this is voltage versus time का ग्राफ फॉर प्राइमरी मतलब V one. Similarly voltage versus time का ग्राफ फॉर सेकेंडरी कितना होगा, तो ये तो साइन वेव है, और अगर माइनस कर रहे हैं तो आउटपुट कैसा आएगा अपने पास, नेगेटिव ऑफ साइन वेव, है ना। तो ये फैक्ट इंपॉर्टेंट है कुछ क्वेश्चंस के लिए, not for the most questions. कभी कोई क्वेश्चन आ जाता है कि यहाँ से यहाँ पे इनके बीच में क्या हो गया, 180 डिग्री का फेज रिवर्सल हो गया, एक फेज चेंज हो जाता है इन केस ऑफ ट्रांसफार्मर। ये भी फैक्ट ध्यान में रखो। अदरवाइज मोस्ट क्वेश्चंस में देखो अपन बात करेंगे मैग्नीट्यूड की, इसके बाद ये भी लिख दो that V one by V two N one by N two है, uh, if we consider only magnitude, है ना। तो ये लिखा आपने, इसके बाद ये भी लिख लो बच्चा, N one by N two है कंसिडरिंग मैग्नीट्यूड्स, है ना, क्योंकि मैग्नीट्यूड्स पे मोस्ट क्वेश्चंस होंगे। हम्म। इस तरह से V one by V two अगर N one by N two है, देन What is the corresponding current? बच्चों देखो एक और बात करनी रह गई अपने पास, इन, इन लूप्स में, इन सर्किट्स में करंट भी थे, इनपुट करंट और आउटपुट करंट का रेशियो भी क्या होता है, ध्यान देना और लिखते रहना, फटाफट लिखना इन चीज़ों को, छोटी-छोटी है। लेकिन हम अज्यूम कर रहे हैं कि एक आइडियल Transfer है ना, अज्यूम कर रहे हैं obviously there is no energy loss है, तो अजम्पशन तो हमेशा ट्रू होगा नहीं, बट देखते हैं क्या आता है, एक एक्सप्रेशन आता है अपने पास। अगर हम अज्यूम करते हैं कि इनपुट Power और आउटपुट Power सेम है, अब इनपुट Power क्या है I one V one, output power क्या है बेटा आई टू वी टू। क्या आप यहाँ पे समझ पा रहे हैं कि V one by V two is also equal to I one by I two, ठीक है। तो previously you had V one by V two equal to N one by N two, now you have V one by V two equal to I one by I two. तो कंबाइनिंग सारे रिजल्ट्स को एक साथ आप लिख सकते हैं, बोलो लिख सकते हैं, जल्दी से लिखना यार। V one by V two equal to I one by I two is equal to I two by I one. गड़बड़ हो गई भाई, बड़ी वाली ये, और जो होनी नहीं चाहिए। यहाँ पे I two by I one है, है ना, रेसिप्रोकल में है, वही तो इंपॉर्टेंट चीज़ है, ठीक है, लिख लेना इसको। V one by V two is N one by N two is equal to I two by I one, ठीक है। यस, इनपुट और आउटपुट करंट, इनपुट और output voltage and also number of turns in the coil का ये जो रेशियो होता है, ये इंपॉर्टेंट रेशियो होता है। अच्छा, okay, and this is equal to one by K. See this is also equal to one by K, ये भी आप लिख सकते हो, where K is known as transformer ratio, where K is known as transformer. तो एक काम करते हैं, वन बाई के क्यों लिखे, फिर के ही लिख देते हैं, तो फिर अपन ना के ही लिख देते हैं। तो किसने लिखा है तो काट देना, फिर से लिख लेंगे, कोई दिक्कत नहीं। मैं कह रहा हूँ कि फिर इसको उल्टा कर दो, क्योंकि आउटपुट बाय इनपुट, ध्यान दो यहाँ पे, output by input, output by input, यहाँ I one by I two आएगा of course, will be K. K is known as transformer ratio. Transformer ratio थोड़ा सा इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, इसको समझना है अपने को। कुछ क्वेश्चन एक बार लिख लिया यहाँ तक, ठीक है। तो आइडियल के लिए ये है, नॉन आइडियल के लिए डिस्कस करेंगे। V one by V two equal to N one by N two equal to I two by I one. फिर अपन ने उसको रेसिप्रोकल कर दिया, तो V two by V one, output by input, N two by N one, I one by I two equal to K हो जाता है बच्चों। Now K is known as transformer ratio. Yes, K is known as transformer ratio. Please note this equation. यार ये सेकेंडरी बाय प्राइमरी भी लिख सकते हैं आप, कई बुक्स में इस तरह दिया है, बट हम ऐसे लिखेंगे, ये थोड़ा समझने में आसान है। Two is the output, one is the input, but आप समझ लेना कि कुछ बुक्स में फिर ऐसे भी दिया रहेगा, कंफ्यूज नहीं होना। वैसे भी बुक्स तो पढ़नी नहीं, क्योंकि आपने पूरी hundred percent, more than hundred percent जो चीज़ें मैं लेक्चर में बता रहा हूँ वो कंपेयर करके देखो किसी भी किताब में, उससे कम ही मिलेगा, ज़्यादा नहीं मिल सकता, ठीक है ना। तो secondary by primary, secondary by primary, primary by secondary भी लिख सकते हैं, I two by I one, ठीक है। और उसमें दो केसेस प्लीज़ नोट करो, एक बार समझ लो फिर नोट करना कि अगर आपके पास के ग्रेटर देन वन है, अगर आपके पास बच्चों के ग्रेटर देन वन है, इसका क्या मतलब हुआ है, सेकेंडरी की टर्न्स प्राइमरी से अधिक है, N two is greater than N one, है ना, तो N two is greater than N one अगर आपके पास है तो क्या आपके पास V two greater than V one आएगा, यानी आउटपुट ग्रेटर देन इनपुट आएगा। जब भी आउटपुट ग्रेटर देन इनपुट आएगा, देखो आउटपुट ऐसे बना रहा हूँ मैं, इनपुट ऐसे बना रहा हूँ, अभी मत लिखना चाहे, देख लेना आपके पास क्या हो रहा है कि के ग्रेटर देन वन है, N two greater than N one है, है ना। ऊपर देख लो N two greater than N one है, सेकेंडरी ग्रेटर देन प्राइमरी है, और इनपुट वोल्टेज और आउटपुट वोल्टेज में कौन अधिक होगा, आउटपुट वोल्टेज। तो this is a step up transformer. तो क्या नाम दे रहे हैं हम, स्टेप अप, क्योंकि वहाँ पे वोल्टेज इंक्रीज हो रहा है, वोल्टेज इंक्रीज हो रहा है, आउटपुट वोल्टेज ज़्यादा है, इसलिए स्टेप अप ट्रांसफार्मर। अब स्टेप अप ट्रांसफार्मर में करंट कैसे चेंज होता है ये भी नोट कर लें कि आई वन और आई टू में कौन बड़ा होगा बच्चों, क्या आई टू बड़ा होगा, आई वन बड़ा होगा? प्लीज़ थोड़ा सा लॉजिक लगाओ, जल्दी से बताओ आई वन आई टू में कौन बड़ा है, क्योंकि अभी आपने सीखा कि करंट का रेशियो रेसिप्रोकल है, करंट का रेशियो फिर ग्रेटर देन वन कैसे होगा कि I one will be greater than I two, you will get I one greater than I two and V two greater than V one. ठीक है, अभी नोट कर लो फर्स्ट केस को कि भाई ये, ये स्टेप अप ट्रांसफार्मर क्या कर रहा है, लो वोल्टेज को हाई वोल्टेज में तो कन्वर्ट कर रहा है, बट हाई करंट को आई वन को लो करंट आई टू में भी कन्वर्ट कर रहा है, ना। ये ऐसा नहीं कि मैजिकली वोल्टेज बढ़ा रहा है, है ना। इसका ये मतलब हुआ है, लिखते भी रहो सुनते भी रहो, कि मैजिकली ट्रांसफार्मर वोल्टेज नहीं बढ़ा रहा है, ऑब्वियसली वो करंट भी कम कर रहा है ना। तो करंट को ये डिक्रीज कर देता है और वोल्टेज को इंक्रीज कर देता है। Therefore we can say power remains same, input power equal to output power. मान के अपन ये डेरिवेशन कर रहे हैं, याद करो आइडियल Transfer के लिए अपन ने ये चीज़ बोली है अभी। तो, तो स्टेप अप ट्रांसफार्मर समझ आ रहा है।
स्टेप अप ट्रांसफार्मर कहाँ यूज़ होता होगा, अब आप सोचो थोड़ा सा कि वोल्टेज को बढ़ाने का काम कहाँ होता है। तो पावर लाइंस में हाई वोल्टेज इलेक्ट्रिसिटी सेंड करने से पहले, यानी कि पावर स्टेशंस पे इस तरह से स्टेप अप ट्रांसफार्मर लगा होता है। ध्यान देना, आपके घर के बहुत दूर पावर स्टेशन है, जनरेटिंग स्टेशन, जहाँ पे स्टेप अप ट्रांसफार्मर यूज़ होता है। तो छोटे छोटे लो वोल्टेजेस को, क्योंकि पता है आपको पावर कैसे बन रही है, हाइडल पावर स्टेशन में एक ही टरबाइन नहीं है, बहुत सारे टरबाइन से छोटे छोटे घूम रहे हैं। थर्मल पावर स्टेशन में एक टरबाइन नहीं बच्चों, बहुत सारे, और विंड मिल भी, भी आप देखते हो आजकल तो विंड मिल भी छोटे छोटे टरबाइन हैं जो कि छोटे छोटे वोल्टेजेस बढ़ा रहे हैं। तो in a power generating station what you have a low voltage AC, है ना, ac तो होता ही, आउटपुट अपन ने देखा है एक टरबाइन का ac ही होता है, डायरेक्ट नहीं होता है। और लो से स्टेप अप ट्रांसफार्मर हाई पे इसको कन्वर्ट करता है। और हाई वोल्टेज कैसे ट्रांसमिट होता है, ट्रांसमिशन लाइन से, जो कि हाईवे के आसपास आप देखते हो। इनमें किलो वोल्ट्स में बच्चों, not volts, this is 230 kilo volts तक में करंट, आ, दौड़ता है। अब यहाँ पे हाई वोल्टेज होता है तो क्या लो करंट बोलना उचित है, है ना? और इसी वजह से ट्रांसफार्मर और ac भी आप यूज़ करते हैं। तो याद करिए पहले लेक्चर का शुरुआती पार्ट जहाँ पे मैंने आपको बोला था कि ac क्यों यूज़ किया जाता है, वो मैं आपको बताने वाला हूँ, बट ट्रांसफार्मर वाले लेक्चर में, लास्ट लेक्चर में बच्चों ac इसीलिए यूज़ होता है कि यहाँ का लो वोल्टेज हाई वोल्टेज में जैसे ही कन्वर्ट, कन्वर्ट होता है, इस पूरी ट्रांसमिशन लाइन जो कि किलोमीटर्स की लेंथ में होती है उसमें लो करंट होता है। और ये लो करंट क्या इंश्योर करता है, ये लो करंट इंश्योर करता है lower power loss, lower heat loss. क्योंकि ध्यान देना अभी भी I square R heating loss से रिलेटेड है। अगर सपोज मैंने यहाँ से यहाँ पे ना स्टेप अप में एक वोल्ट से एक किलो वोल्ट भी कर दिया है, एक वोल्ट से एक किलो वोल्ट भी कर दिया, मतलब मैंने हजार गुना वोल्टेज बढ़ा दिया है, तो क्या करंट हजार गुना कम हो जाएगा बच्चों? और करंट अगर हजार गुना कम होता है ना, करंट मिली एम्पियर में हो जाता है, पावर लाइंस में बहुत कम करंट होता है, माइक्रो में होता है इनफैक्ट, तो अपन मिली भी मानते हैं, आई स्क्वायर कितना हो जाएगा, तो वो इतना गुना कम हो जाएगा, है ना, दस लाख गुना कम हीटिंग लॉस मिल रहा है आपको just because you are using AC. बात समझ में आई हम ac क्यों यूज़ कर रहे हैं और क्यों जो निकोला टेस्ला का आइडिया था वो प्रेफर्ड है आज की डेट में, बट एडिसन का जो आइडिया था कि डीसी हमें यूज़ करना चाहिए वो नहीं प्रेफर्ड है, क्योंकि एडिसन के हिसाब से तो आपको पूरे शहर के हर एक चौराहे पे इस तरह का एक पावर जनरेटिंग स्टेशन लगाना पड़ता जो मोस्टली कोल से चलता और उसमें कितना पोल्यूशन हर जगह होता।
right. This was an idea given by Tesla, we discuss this in the lecture 1। फिर से सोचना कि कैसे लो वोल्टेज को हाई वोल्टेज में आप पावर जनरेटिंग स्टेशन में करके लो करंट अचीव करते हैं। लो करंट से लोएस्ट हीट लॉस होता है, क्योंकि मिली एम्पियर नहीं, मैं तो कह रहा हूँ माइक्रो एम्पियर में करंट उसमें फ्लो होता है। पावर लाइंस में जो करंट होता है वो बहुत कम होता है, बट वोल्टेज ज़्यादा होता है, ठीक है। तो क्षमता तो उसमें अभी भी है, बट करंट जितना कम होगा आई स्क्वायर आर उतना ही कम होगा, और इतने कम पावर लॉस से आप लोग ऑब्वियसली बिजली बचा देते हैं, एनर्जी बचा लेते हैं। और फिर आगे क्या यूज़ कर रहे हैं, अब घरों में ये हाई वोल्टेज यूज़ नहीं हो सकता बच्चों, घरों में हाई वोल्ट, फैक्ट्री में भी नहीं यूज़ हो सकता। फैक्ट्री से पहले, घरों से पहले आपको लो वोल्टेज में कन्वर्ट करने के लिए स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर यूज़ करना पड़ेगा। आ जाते हैं स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर पे बच्चों। स्टेप डाउन में क्या हो जाएगा, उल्टा हो जाएगा ना, के लेस देन 1 है, यानी कि आपकी सेकेंडरी की नंबर ऑफ टर्न्स प्राइमरी से कम है, सेकेंडरी की नंबर ऑफ टर्न्स प्राइमरी से कम है तो वोल्टेज भी कम होगा, ध्यान दो, आउटपुट वोल्टेज कम हो जाएगा स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर में। V two is less than V one, क्या बोल रहे हैं इसे अपन, स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर, एकदम पहले वाले का उल्टा है तो ध्यान देते रहो। दिस इज स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर जिसमें करंट क्या होगा, बढ़ जाएगा या कम होगा। अभी करंट को मैं क्या बोल सकता हूँ यार, वोल्टेज कम हो रहा है मतलब करंट बढ़ रहा है। वोल्टेज और करंट क्या है, इनवर्सली प्रोपोर्शनल। वोल्टेज बढ़ेगा तो करंट कम होगा, इनवर्स प्रोपोर्शनलिटी है। चमक रहा है कि नहीं सभी को? यस, थम्स अप करो। फिर यहाँ पे करंट डिक्रीज हो, करंट इंक्रीज हो जाएगा, वोल्टेज डिक्रीज हो रहा है और करंट इंक्रीज हो जाएगा स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर। इसको भी लिख लेना बेटा, स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर के लेस देन 1 के लिए होता है, लिख लेना। नाइस, अंतर्यामी, ब्रेन हसल, ओके। चलिए जी, तो ये हुआ ट्रांसफार्मर का फंडा पूरा। आपने अगर देखा समझा तो बहुत अच्छी बात है, नहीं देखा तो दोबारा भी देख लेना, समझ लेना क्यों हम ac यूज़ करते हैं, वाई वी यूज़ ac, उसका भी रीज़न इसी में है। या जनरेटिंग स्टेशन है, लो करंट बन जाता है, लो करंट से वापस हाई करंट बन जाता है। घरों में हाई करंट यूज़ करना उचित भी है क्योंकि अप्लायंसेस कभी, आ, लो करंट पे उतना वर्क नहीं कर पाएंगे, बहुत लो में मतलब माइक्रो एम्पियर पे तो नहीं कर पाएंगे, मिली एम्पियर पे कर पाएंगे। That is the idea of transformer and let's do a couple of questions on this. Idea से काम नहीं बनेगा, आइडिया से तो मज़ा ही आएगा, क्वेश्चन नहीं होंगे तो फिर मज़ा नहीं आएगा लाइफ में। बाद, बाद में मज़ा आने के लिए क्वेश्चन करना भी ज़रूरी है। ओके।
कोई बात नहीं बालक, तेरा नाम ही टॉक्सिक है तो टॉक्सिक कमेंट ही करेगा ना। वही बात है ना कि भाई, अ, <laughs> अरे वो क्या कहावते थे वो एकदम से याद ही नहीं आती कभी। भाई बंदर क्या जाने अदरक का स्वाद वाला केस हो रहा है तेरे साथ। इतना अमेजिंग लेक्चर जो चल रहा है उसमें तो बीच में एंटर करके सर क्या पढ़ा रहे कुछ समझ ही नहीं आ रहा है। बोलने को तो मैं बहुत कुछ बोलने की क्षमता रखता हूँ, बट ठीक है, आप तो आए ही हैं इन्हीं चीज़ों के लिए टॉक्सिक, नाम ही तेरा टॉक्सिक। इसको रिपोर्ट करो यार, बहुत लोग आजकल आ रहे हैं, पता है आपको कौन है, पेड कमेंट्स पे भी नहीं कर रहे तो फिर मतलब I feel sad for you. Primary से सेकेंडरी देखना कितने हो रहे हैं, 10 टाइम्स। देखो इनको ओरल करो यार, कि please do these questions orally. Primary से सेकेंडरी में 10 गुना हो रहा है, ठीक है, और इनपुट वोल्टेज आपका 20 वोल्ट है, तो क्या 10 गुना नहीं हो जाएगा, है ना? बट 10 गुना कौन सा होगा, 200 वोल्ट ए ऑप्शन या 200 volt C option? Very nice, तो सी लिखा है ज़्यादातर लोगों ने। और क्या आपको ये बात समझ में आ रही है बच्चों, that frequency remains same? Now obviously during the derivation we have done one interesting thing कि अपन क्या बोल रहे हैं, देखना पूरी डेरिवेशन में ध्यान देना कि हम ये सारी चीज़ें बोल रहे हैं। हम इनफैक्ट ये भी बोल रहे हैं कि फेज भी रिवर्स हो रहा है इसका, आउटपुट का फेज इनपुट से 180 डिग्री अहेड होगा, बट ये टाइम पीरियड सेम है, टाइम पीरियड सेम है, फ्रीक्वेंसी सेम है, मैक्सिमा से मैक्सिमा सेम टाइम लगने वाला है, frequency does not get affected. आपको पता है frequency depends only on source, जैसे वेव्स में होता था, यहाँ पे भी फ्रीक्वेंसी रिमेन्स सेम, समझ रहे हो? ये पॉइंट भी नोट करना, ये क्वेश्चन के साथ आपको नोट हो ही जाना चाहिए। तो फ्रीक्वेंसी 40 नहीं होगी, 50 ही रहेगी। Frequency remains same in transformer, ये फ्रीक्वेंसी जनरेटिंग स्टेशन पे, सोर्स पे ही सेट हो गई है, ठीक है। ये भी कर लो बच्चों, थोड़ा फटाफट करो क्योंकि ये एक मिनट के क्वेश्चन है, एक कंसेप्ट और करना है। चलो वो छोटा सा ही कंसेप्ट हो जाएगा, जल्दबाजी की ज़रूरत नहीं है। हाँ जी, in a transformer number of turns in the primary coil are 140, ऐसे लिख के करो देखो, number of turns in primary are 140 and secondary में 280 है, मतलब डबल हो रहे हैं नंबर ऑफ टर्न्स। और अगर नंबर ऑफ टर्न्स डबल हो रहे हैं तो वोल्टेज भी डबल हो रहा है और करंट हाफ हो रहा है यार, है ना। करंट इन प्राइमरी अगर 4 एम्पियर है, आई टू कितना होगा, चाहे तो फॉर्मूला यूज़ कर लो, चाहे तो फॉर्मूला यूज़ कर लो, पीछे वाला फॉर्मूला यूज़ कर लो, आपके पास 2 एम्पियर आना चाहिए, और नहीं तो सिर्फ ओरली कर रहे हैं तो भी क्या ध्यान रख सकते हैं बच्चों, ध्यान देना कि नंबर ऑफ टर्न्स डबल हो रहे हैं, करंट हाफ हो जाएगा।
नंबर ऑफ टर्न्स डबल हो रहे थे, करंट हाफ टाइम्स फोर टू हो गया है, राइट। आई होप सभी ने बी लिखा है, सिंपल है ये भी। और ध्यान देना कि हमने एक अज्यूम किया था कि, अ, एनर्जी लॉस नहीं हो रहा है, बट इमेजिन करो ट्रांसफार्मर में एक रियलिस्टिक केस ले रहे हैं, energy loss can not be ignored, मतलब इनपुट Power और आउटपुट Power इक्वल नहीं है। इनफैक्ट इनपुट Power और आउटपुट Power में कौन बड़ा होगा? इनफैक्ट इनपुट Power बड़ी होगी, आउटपुट Power कम होगी बच्चों। आप यहाँ पे एक एफिशिएंसी ऑफ ट्रांसफार्मर डिफाइन कर रहे हैं, लिखना एफिशिएंसी ऑफ ट्रांसफार्मर ईटा से डिफाइन कर रहे हैं। एफिशिएंसी ऑफ ट्रांसफार्मर कैसे डिफाइन करते हैं, ध्यान देना, efficiency eta is equal to output power by input power. अच्छा, आउटपुट Power कितनी बच्चों, ध्यान देना, आउटपुट Power कितनी है, I two into V two, input power क्या है, I one into V one, ठीक है। तो कुछ क्वेश्चंस में तो ये एफिशिएंसी गिवन होगी, कुछ क्वेश्चंस में ये एफिशिएंसी पूछी होगी। जो भी केस है ये फॉर्मूला ज़रूर एक बार लिख लेना, output power by input power, बड़ा ऑब्वियस सा है, रटने वाला नहीं है। Output by input is efficiency, but I two V two by I one V one, इस तरह से आप इसे लिख सकते हैं। अच्छा बाय द वे ये फॉर्मूले अपन अपने सेमीकंडक्टर्स चैप्टर में भी यूज़ करेंगे। Will do at the end of our syllabus semiconductor chapter, उसके भी अच्छे क्वेश्चंस आते हैं। सेमीकंडक्टर्स में भी ऐसी चीज़ें यूज़ करते हैं, इस चीज़ को ध्यान में रखेंगे आप लोग, जैसे कि एफिशिएंसी वगैरह। Output power by input power मतलब secondary secondary by primary primary, V two I two upon V one I one लिख सकते हैं, या फिर V secondary I secondary, V input I input, ऐसे भी लिख सकते हैं। ध्यान देना एनर्जी लॉस क्यों हो रहा है, कॉइल्स की रेजिस्टेंस है, है ना। ऑब्वियसली आइडियली तो कोई प-, एनर्जी Transfer होता नहीं है, ट्रांसफार्मर में भी एनर्जी लॉस होता है। बोलते अपन पूरी टाइट कपलिंग वगैरह सब कुछ बनाने की कोशिश करते हैं, बट यार फिर भी एक ट्रांसफार्मर में कुछ तो कॉइल की रेजिस्टेंस होती होगी, कुछ तो एडी करंट्स होते होंगे, याद करो एडी करंट्स पढ़ा था अपन ने। और एक टॉप, एक टॉपिक है हिस्टेरेसिस, है ना, क्योंकि मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज़ में अपन पढ़ते हैं हिस्टेरेसिस की वजह से भी, क्योंकि सॉफ्ट आयरन कोर है ना, सॉफ्ट आयरन मटेरियल में भी कुछ एनर्जी लॉस होता है। सॉफ्ट आयरन मटेरियल में भी मैग्नेटिक फील्ड या फ्लक्स पूरा ट्रांसमिट नहीं होता है, there is some energy loss, उसको अपन बोलते हैं हिस्टेरेसिस लॉस, ठीक है। इनकी वजह से एफिशिएंसी कम हो रही है, इन कारणों से एफिशिएंसी हंड्रेड परसेंट नहीं है। तो किस केस में हंड्रेड परसेंट नहीं है देख लेते हैं। एक क्वेश्चन इस तरह का, एफिशिएंसी निकालनी है आपको इस क्वेश्चन में, सवाल में एफिशिएंसी निकालनी है बच्चों।
हाँ, नेक्स्ट चैप्टर अपना ऑप्टिक्स कर लेते हैं, क्या बोलते हो आप, ऑप्टिक्स किया जाए। तो आज ac का लास्ट लेक्चर है बच्चों, ac का आज लास्ट लेक्चर है। तो नेक्स्ट चैप्टर क्या किया जाए आप बताना। ऑप्टिक्स का समय आ चुका है मेरे ख्याल से। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या आ रहा है, पाँच एम्पियर है, वोल्टेज डिक्रीज हो रहा है, देखो स्टेप डाउन हो रहा है, वोल्टेज डिक्रीज हो रहा है और करंट इंक्रीज हो रहा है, बट करंट देखो डबल नहीं हो रहा है, फाइव एम्पियर से नाइन एम्पियर करंट डबल नहीं हो रहा है, राइट। तो ये यहाँ पे आपको क्या करना पड़ेगा, I two V two by I one V one, V two by P one, efficiency का फॉर्मूला लगाना पड़ेगा। आई टू कितना है नाइन, वी टू कितना है एक सौ दस, I one कितना है फाइव, वी वन कितना है टू ट्वेंटी, राइट। अगर नाइन बाई टेन आ चुका है या नाइन्टी परसेंट आ चुका है तो यस यू आर राइट, अगर नहीं आ रहा है तो एक बार कैलकुलेशन देख लो। C answer is obviously right. Optics करें, रे ऑप्टिक्स का पहला लेक्चर आप संडे को देख, सैटरडे को देखेंगे। Yes that will be the case. इसी के साथ आते हैं लास्ट, लास्ट लेक्चर का लास्ट टॉपिक, इसी का लास्ट टॉपिक है, ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म का भी लास्ट टॉपिक है। तो पूरा इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म ईएमआई और ac चैप्टर पे आके ख़त्म होता है। यानी जो शुरुआत अपन ने अप्रैल से करी थी वो आज एंड होती है। नेचुरली अप्रैल के पहले लेक्चर में बहुत सारी जनता होती है, बट वो लोग जो लास्ट तक टिके रहते हैं वही सेलेक्ट होते हैं, राइट। तो congratulate yourself if you have made it this far since April, because electromagnetism आज एंड हो रहा है। लास्ट टॉपिक कर लेते हैं बच्चे इसका, ये हॉट वायर इंस्ट्रूमेंट क्या चीज़ है। हॉट वायर इंस्ट्रूमेंट क्या होता है, तो आपको पता है कि, अ, जो आप, अ, ac करंट के इंस्ट्रूमेंट्स मेजर करने के लिए रखते हो वो डीसी करंट वाले इंस्ट्रूमेंट से अलग होते हैं बच्चों। ध्यान देना यहाँ पे कि किस तरह से आप अगर एक गैल्वेनोमीटर को यूज़ करके एक रोटेटिंग कॉइल के साथ उसे लगा देंगे, याद है ये रोटेटिंग कॉइल है जिसमें ईएमएफ जनरेट हो रहा है, ईएमएफ में क्लियरली साइनोसॉइडल, कभी पॉजिटिव कभी नेगेटिव, इस तरह से ईएमएफ या करंट भी जनरेट हो रहा है, राइट। मतलब जीरो के एग्जैक्टली पॉजिटिव और नेगेटिव पे जा रहा है। तो क्या मैं बोल सकता हूँ कि इस तरह के गैल्वेनोमीटर यूज़ करने पे average value of the current कितनी आएगी? अगर हम गैल्वेनोमीटर से average value of the current AC की माप रहे हैं बच्चों, तो वो कितनी आएगी? वो एवरेज वैल्यू तो ज़ीरो आ जाएगी, है ना। और एवरेज वैल्यू ज़ीरो आएगी, ऐसा भी नहीं है कि आप लोग एक टाइम पीरियड में उसको नोट कर पाओगे। इनफैक्ट आपको पता है कि frequency is fifty hertz, listen to me, you know that frequency is fifty hertz, मतलब वो ज़ीरो से वापस ज़ीरो पे आने में वन बाय फिफ्टी सेकेंड्स लगा रहा है, तो इतने कम टाइम में तो वो हिलेगी भी नहीं सुई।
तो जब भी आप कोई डीसी सर्किट है ना, जब भी आप कोई डीसी इंस्ट्रूमेंट, जो आपने गैल्वेनोमीटर पहले पढ़ा था, मूविंग कॉइल गैल्वेनोमीटर, उसे आप यूज़ कर रहे हैं ac सोर्स के साथ, तो रीडिंग आती है ज़ीरो, है ना। Reading of DC equipments with AC is zero because average value ही ज़ीरो होती है। तो आप उसकी बजाय एक अलग सेटअप यूज़ करते हो, उन्हें बोलते हैं हॉट वायर इंस्ट्रूमेंट, क्योंकि average value of current zero आती है, रीडिंग लिटरली ज़ीरो शो करता है। अगर आप सोच रहे हो कि गैल्वेनोमीटर पॉजिटिव नेगेटिव ऐसे ऑसिलेट करेगा, नहीं बच्चों, ऐसे ऑसिलेट भी अगर वो करता तो एक सेकंड में पचास बार नहीं कर सकता, तो वो सुई वहीं की वहीं रहती है। रीडिंग शोन इज ज़ीरो ना, reading of DC ammeter with AC source, source अगर ac है इज ज़ीरो। ये बात समझ में आ रही है? इस पर क्वेश्चंस भी बनते हैं कई बार कि आपने एक डीसी एमीटर यूज़ करके ac सर्किट में करंट नापा है, कितनी रीडिंग आएगी? Answer should be zero because average value is zero, right. अच्छा, अब अगर एवरेज वैल्यू ज़ीरो आ रही है तो ट्रू रीडिंग कैसे मिलेगी भाई आपको? देखना यहाँ पे आप ac सर्किट में ac एमीटर यूज़ करेंगे, ac वोल्ट मीटर यूज़ करेंगे, this is volt meter, AC ammeter, AC volt meter थोड़े अलग टाइप के होते हैं, अलग डिज़ाइन होती है। हेडिंग बनाना hot wire instruments. In hot wire instruments में कंसेप्ट क्या रहता है बेटा कि वो आई का एवरेज नहीं बट वो आई स्क्वायर का एवरेज निकालते हैं। वो एवरेज वैल्यू नहीं बट वो आरएमएस वैल्यू निकालते हैं, बिकॉज आरएमएस वैल्यू निकालना अपन ने सीखा है और आरएमएस वैल्यू नॉन जीरो होता है, है ना। ये बात अपन अच्छे से जानते हैं। ac के सेकेंड लेक्चर में अपन ने देखा था एवरेज वैल्यू ज़ीरो आ रहा है यार, अपन क्या करेंगे आरएमएस वैल्यू एक टाइम पीरियड में निकाल लेंगे, वो तो नॉन जीरो होता है। एंड दीज इंस्ट्रूमेंट्स, है ना, these AC ammeter and AC voltmeter, they measure RMS value, है ना। तो ये मेन पॉइंट है ना, इसे लिख लेना जरूर, हेडिंग बनाए इसे लिख देना कि ac एमीटर और ac वोल्ट मीटर जो होते हैं वो आरएमएस वैल्यूज को मेजर करते हैं। और कभी भी क्वेश्चन आता है ना जिसमें ac एमीटर लगा है तो आई नॉट नहीं बच्चों, आपको आई आरएमएस लिखना है ना। आई नॉट अलग होता है, पीक वैल्यू अलग होता है, आरएमएस अलग होता है। तो एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको लिख लेना कि क्योंकि आरएमएस वैल्यू ज़ीरो नहीं होती है, AC ammeter, AC volt meter, ऐसा पूरा लिख लो चाहो तो, AC ammeter and AC volt meter measures RMS value, ठीक है।
क्योंकि average of I square is not zero. ठीक है, तो आपको समझने के लिए तो इतना ही समझना है, थोड़ा सा अपन डिटेल में देखेंगे कि फिर ये काम कैसे करते हैं, then how exactly these AC ammeter and voltmeter work, क्योंकि मूविंग कॉइल गैल्वेनोमीटर की वर्किंग तो अपने सिलेबस में है, बट कई बार हॉट वायर इंस्ट्रूमेंट्स की भी वर्किंग थोड़ा सा डिटेल में जान लेने से आपको कुछ हो सकता है थ्योरेटिकल क्वेश्चंस को आंसर करना ईजी हो जाए। तो आप ही आंसर करोगे, मुझे तो ये बताओ, मुझे बच्चों ये बताओ कि आप, अ, AC वैल्यू की आरएमएस वैल्यू कैसे मेजर कर सकते हैं, AC करंट की आरएमएस वैल्यू को मेजर कैसे कर सकते हैं, है ना। सोचो इस पे थोड़ा। अरे क्या हम बोल सकते हैं कि जो कॉइल में डिफ्लेक्शन होगा that will be proportional to I R M S ना हो। आप मूविंग कॉइल गैल्वेनोमीटर पढ़े हो, याद करो कि वहाँ पे ये कंसेप्ट था, ये अंडरलाइंग प्रिंसिपल था, वर्किंग प्रिंसिपल क्या था, वही टॉर्क बैलेंस हो रही थी और एंगल ऑफ डिफ्लेक्शन ना, इस सुई का जो डिफ्लेक्शन था वो आरएमएस वैल्यू के, यहाँ तो आरएमएस लिखेंगे बट वहाँ पे करंट के प्रोपोर्शनल था, राइट, डीसी करंट के प्रोपोर्शनल। तो ये अचीव करने के लिए मैं क्या बोल रहा हूँ, मुझे ये बताओ कि ये कैसे पॉसिबल है कि हम, आ, डिफ्लेक्शन को आरएमएस वैल्यू से प्रोपोर्शनल ब-, बना पाए। डिफ्लेक्शन को आरएमएस वैल्यू से प्रोपोर्शनल बनाने के लिए नाम में ही हिंट छुपा है, हीट के कंसेप्ट को अपन यूज करेंगे। We'll use the concept of heat and not torque in this case. देखना यहाँ पे कि आप एक प्लैटिनम इरिडियम वायर को यूज करके एक हॉट वायर एमीटर बना सकते हो। आप चाहो तो इसके डायग्राम को भी बनाना, बट पहले समझ लेना। आपके पास बच्चों देखना ये क्या सेटअप है, थोड़ा इंटरेस्टिंग है, ध्यान देना, मज़ा आएगा आपको। ये एक एमीटर दे रखा है, गैल्वेनोमीटर जैसे ही सेटअप है, गैल्वेनोमीटर जैसा सेटअप है, मतलब इसके पैरेलल में आपने ये एक शंट रेजिस्टेंस लगा रखी है, याद है, parallel to the wire A B आपने एक स्मॉल रेजिस्टेंस आर लगा रखी है जिसे शंट रेजिस्टेंस बोलते हैं। ये छोटी रेजिस्टेंस होती है तो most of the current goes through this और least current goes through this platinum iridium wire. ठीक है, ये वायर थोड़ा स्पेशल है, प्लैटिनम इरिडियम मटेरियल का है। ऐसा क्यों? क्योंकि इसको जब आप हीट करोगे, अब हीट आपको नहीं करना है, ये अपने आप ही हीट हो जाएगा बिकॉज इसके थ्रू करंट जा रहा है और इसकी लेंथ बढ़ जाएगी, है ना। ये ए बी वायर जो है ऑटोमेटिकली हीट अप होके लेंथ इसकी बढ़ जाएगी। और देखना यहाँ पे एक स्प्रिंग आपने कनेक्ट कर रखा है, राइट। तो ये स्प्रिंग ऑब्वियसली इसे पीछे खींच लेगी। कैन यू विजुअलाइज? ये स्प्रिंग नीचे जाएगी तो ये एरो कैसे जाएगा, क्लॉकवाइज, है ना। तो हीट की मदद से यहाँ पे डिफ्लेक्शन हो पा रहा है। थोड़ा सा इसको विजुअलाइज करने के लिए यहाँ पे ध्यान देना कि जैसे ये वायर एक्सपांड होगा, स्प्रिंग इसको नीचे खींचेगा और ये एरो कैसे मूव करेगा, क्लॉकवाइज। तो all I am saying is in this case the deflection is proportional to heat, heating effect of the wire.
Heating, heating effect of the current to be specific, right? So that rise in temperature RMS current के प्रोपोर्शनल होगा, hence deflection is proportional to IRMS, है ना। हेंस आपको बस इतना याद रखना है कि deflection in these cases is proportional to RMS। आपको सच कह रहा हूँ, केवल इतना ध्यान रखना है बच्चों कि AC एमीटर या AC voltmeter RMS current को मेजर करता है, RMS current को एंड RMS voltage को मेजर करता है। इतना समझ में आ रहा है आपको ये बच्चा? तो वही वायर हीट अप हो जाएगा, उसकी वजह से स्प्रिंग उसको नीचे खींचेगा और डिफ्लेक्शन वहाँ पे IRMS को शो करेगा, ठीक है। सेम, सेम वर्किंग है AC वोल्ट मीटर का भी, तो वही बात है, उतना डिटेल तुम्हारे सिलेबस में है ही नहीं, तो आप समझ लो वही प्लेटिनम इरिडियम वायर को आप इस बार हाई रेजिस्टेंस सीरीज में कनेक्ट करके बनाएँगे। हाई रेजिस्टेंस सीरीज में कनेक्ट करते थे, याद करो वोल्ट मीटर से, है ना। और इसमें क्या होगा, इसमें deflection will be proportional to V R M S, पीछे deflection was proportional to I R M S, यहाँ पे deflection is proportional to V R M S, मतलब आर एम एस वैल्यूज आप मेजर करते हो। तो क्वेश्चन किस तरह के आते हैं देखना ज़रूरी है कि क्वेश्चन किस तरह के आते हैं। इस कंसेप्ट पे क्वेश्चन ऑब्वियसली आते हैं, तो वो इस तरह के आते हैं बच्चों। दो तीन क्वेश्चन करेंगे, एक आइडिया अच्छा आ जाएगा। वही हो गया ना अंतर्यामी कि AC गैल्वेनोमीटर फिर theta equal to I R M S को मेजर करेगा। आपको क्वेश्चन है, देखो ना यहाँ पे अल्टरनेटिंग वोल्टेज दे रखा है, कैपेसिटर दे रखा है और एमीटर की, AC एमीटर की रीडिंग क्या होगी, है ना। आपको पता है कि भाई AC एमीटर की रीडिंग मतलब I R M S पूछ रहा है क्वेश्चन, कितना होगा। क्या you know that E R M S is 200, you know this, and X C, क्योंकि ये कैपेसिटर वाला सर्किट है, X C is 1 by omega C, यानी कि 1 by you can write omega कितना है, सी कितना है। देखो भाई है ना, क्वेश्चन की लैंग्वेज देख लो, आपके पास ये वैल्यूज आ गई है तो I R M S कितना है जल्दी से बताना, मुझसे पहले बताना। I think 200 divided by ten to the power 4 is 20 milli ampere. आ गया क्या सी आंसर? देख लो एक बार, काफ़ी बच्चों ने सी लिख दिया है। मोहित, वेदांत, राजीव, राजलक्ष्मी, नंदिनी, सभी ने, गंगा ने सी लिखा है, वेरी नाइस, समझ में आ रहा है। तो आर एम एस वैल्यू है ना, not peak value, not I naught value, I R M S निकालना है आपने, वो ऐसे लिखा है। एक तो इस तरह का क्वेश्चन हो गया, एक और देखो इस तरह का भी आता है सर्किट डायग्राम के साथ, क्वेश्चन नहीं दे रखी है बट सर्किट दे रखा है, आप ध्यान देना है सर्किट पे। आ, आपको यहाँ पे एक कैपेसिटर है, दिख नहीं रहा है बट मैं बना देता हूँ। यहाँ एक कैपेसिटर है, और यहाँ पे एक इंडक्टर है, यहाँ पे एक रजिस्टर है, ठीक है। तो reading of the ammeter and volt meter दोनों बताना है, रीडिंग ऑफ एमीटर भी बताना है, वोल्ट मीटर भी बताना है, यानी कि करंट की रीडिंग भी आएगी और वोल्ट मीटर आपने लगा रखा है दो पॉइंट्स के बीच में, वो भी आएगा, ठीक है। चलिए, है ना, तो आई आर एम एस के लिए अपन क्या कर सकते थे इस केस में, I R M S is V R M S divided by Z. V R M S 110 है बच्चों, जो भी वैल्यू दे रखी है क्वेश्चन में वो by default R M S value है। मैंने आपको ये पहले भी बोला है कि अगर आपको कोई एक जैसे 220 वोल्ट दे रखा था, है ना, घर की सप्लाई 220 वोल्ट है, तो वो क्या है, आर एम एस वैल्यू है। पीक वैल्यू तो 311 वोल्ट है, याद है वो क्वेश्चन। तो 110 जो वैल्यू दे रखी है वो by default R M S value है। 110 जो वैल्यू है वो by default R M S value है। जेड वैल्यू कितनी है सर्किट की, जेड वैल्यू आप लोग बताएँ अपने एक्सपीरियंस से। आर एल सी आपने अभी भी सॉल्व किया पिछले लेक्चर्स में, आर एल सी अगर आपने सॉल्व कर लिया है, क्या आपने z इक्वल टू आर बोल दिया है और z इक्वल टू आर बोल के 2 एम्पियर बोल दिया है सभी ने, तो 2 एम्पियर काफ़ी बच्चों ने बोल दिया है, बट 2 एम्पियर सारे ही ऑप्शंस में एक्सेप्ट 1। हाँ, कुछ बच्चे सी, बच्चे सी बोल रहे हैं, कुछ बच्चे ए बोल रहे हैं, बट बी भी बोल रहे हैं, काफ़ी बच्चे बी बोल रहे हैं। I think B is the correct answer, है ना, B is the correct answer बच्चों। तो ध्यान देना जिन लोगों को ये कंसेप्ट नहीं मालूम है, कंसेप्ट कैसे निकालना है। देखो आपको पता है एक वी सी होगा, एक वी एल होगा और एक वी आर होगा, ठीक है। फिर वोल्ट मीटर आपने सी और एल के अक्रॉस बना रखा है, वोल्ट मीटर आपने कैपेसिटर और इंडक्टर के अक्रॉस बना रखा है ना। वोल्ट मीटर कैसे बना रखा है, वी आपको निकालना है, वो क्या आएगा, V L minus V C आएगा। V L plus V C तो कर नहीं सकते। अच्छा ये भी मत करना कि भाई इन दोनों को ऐड कर दिया, अपने को फेजर डायग्राम याद है कि वी एल और वी सी दोनों अपोजिट में थे, दोनों के फेज अलग थे और दोनों के मैग्नीट्यूड सेम है ना, क्योंकि एक्स एल और एक्स सी सेम है बच्चों, तो ज़ीरो आंसर आएगा, सेकेंड ऑप्शन आंसर आएगा। बोलो समझ आ रहा है? देखो इसी क्वेश्चन को अगर मैं दोबारा पूछूं, ध्यान देना, अभी मैं दूसरा क्वेश्चन भी पूछूँगा इसी में। मैं बोल रहा हूँ कि यार ये, ये इन दोनों पॉइंट्स के बीच में कनेक्टेड है ना वोल्ट मीटर, वोल्ट मीटर कैपेसिटर और इंडक्टर के बीच में कनेक्टेड है, इस वजह से V L minus V C zero आ रहा है। बट अगर यही वोल्ट मीटर आर एल सी तीनों के अक्रॉस लगा होता तो क्या आंसर आता? अगर यही वोल्ट मीटर आर एल सी तीनों के अक्रॉस कनेक्टेड होता तो क्या आंसर आता? लाइव चैट में बताओ जल्दी से, ए बी सी।
तो क्या उस केस में ए आंसर आता? समझ आ रहा है क्या बोल रहा हूँ मैं? यही <laughs> यही वोल्ट मीटर आर एल सी तीनों के अक्रॉस कनेक्टेड होता, had this been this then V dash would have been 110, है ना, क्योंकि उस केस में वही बात है कि V R square plus V L minus V C का होल स्क्वायर आ जाता है, तो वो 110 आता है, ठीक है। और कोई इंसान तो मुझे बताएगा ये चीज़ कि वी सी के अक्रॉस या सिर्फ वी एल की वैल्यू होती तो कितनी होती है ना। अगर एक और चीज़ पूछ लूँ मैं कि वी सी पूछा होता क्वेश्चन में या वी एल पूछा होता, दोनों की वैल्यू वैसे भी सेम है, तो क्या आंसर आता, कोई बता सकता है? लास्ट पार्ट का आंसर भी बताना, वी एल और वी सी में से एक की वैल्यू कितनी है, फटाफट बता दो, है ना। तो सी ऑप्शन मत बोलना, तो सी ऑप्शन आई होप आपने नहीं बोला है, क्योंकि वी एल और वी सी की वैल्यू आपके पास आई इंटू एक्स सी से आएगी, आई इंटू एक्स सी, आई की वैल्यू 2 है तो 4 वोल्ट आएगी, तो 4 वोल्ट आता, सी मत बोल देना इसमें। चलिए एक और क्वेश्चन, लास्ट क्वेश्चन है ये, जाते जाते ये क्वेश्चन भी कर लेंगे, बट इसको फटाफट आंसर करो। Is exactly similar to the previous one, 12 नहीं 4। चलिए this will be our last question. एक काम करते हैं, इसको होमवर्क में कर देते हैं। Let's make this our homework question number 1 and will do rest of them in अभ्यास। देखना ये काफ़ी सिमिलर है, बी की वैल्यू पूछी है वो 300 दे रखे हैं, ऐसा करके उनके आंसर दे रखे हैं आपको, तो आप ट्राई करना इन क्वेश्चंस को। ऑब्वियसली हम इस तरह के और थोड़े और इंटरेस्टिंग क्वेश्चंस अभ्यास में कर रहे हैं। अभ्यास के लिए आपको नाम को सर्च करना है गूगल पे और आपको अनअकैडमी की प्रोफाइल मिलेगी, जहाँ पे हम अभ्यास के सेशंस कर रहे हैं every Monday, Wednesday, Friday 9:15 P M, है ना। कल था वेंसडे, कल भी अपन ने 9:20 पे किया था, ये 9:15 9:20 है ना, शाम के टाइम पे कर रहे हैं। और उसकी नोटिफिकेशन के लिए टेलीग्राम पे Unacademy JEE सर्च कर लें। इस यूट्यूब चैनल के कम्युनिटी पोस्ट में भी हम नोटिफिकेशन डालते हैं। टेलीग्राम पे भी Unacademy JEE को सर्च करके फॉलो कर ले बच्चों। इस लिंक पे भी पुराने अभ्यास, पुराने सारे लेक्चर्स मिल जाएंगे। लिंक को टाइप करके एंटर मार दे, टाइप करके एंटर मारने पे ही आपको ये लिंक वर्क करेगी। गूगल सर्च नहीं करना, इस लिंक को टाइप करना है क्रोम में As it is tinyurl dot com slash play J W type करके एंटर मारना, ठीक है। तो सेव कर लेना ताकि बार बार टाइप नहीं करना पड़े। Physics, chemistry, maths, eleven twelfth का सारा कंटेंट, सारे नोट्स, पूरे चैप्टर के एक साथ नोट्स, साथ ही साथ आपको one shot revision series, fast track revision series और अभ्यास के टैब्स भी मिल जाएंगे। तो इसे सेव करके रेगुलरली यूज़ करना, आपको इसी से सिलेक्शन होगा बच्चों, है ना। इसके अलावा आपको अभ्यास में बता दूं किस तरह से स्क्रीन पे क्वेश्चन देख के बच्चे चैट में बात करते हैं, स्क्रीन पे क्वेश्चन देख के आंसर्स करते हैं और आंसर करने से यार उनका सब्जेक्ट स्ट्रांग हो रहा है ना। तो डे बाय डे जो एनवायरनमेंट अभ्यास में अपने को मिल रहा है उससे डेफिनेटली आपका विकास हो रहा है। Poll bound practice, doubt solving और बहुत सारे interaction with India's best educators आपको रेगुलरली कॉन्फिडेंस दे रहा है। और इसी वजह से अपने ये बच्चे पहले बैच में all India rank one and hundred percentile ला चुका है। ये पहले बैच के अपने रिजल्ट्स हैं, सेकेंड बैच के यानी कि इस साल के बैच के बच्चों के रिजल्ट्स आप देख सकते हैं। 99 प्लस परसेंटाइल 1538 बच्चों के आए हैं, 105 बच्चे टॉप 1000 में और टॉप 100 में 7 बच्चे अनअकैडमी से पढ़े हुए हैं। तो यस, ये बच्चों अपने में ही नंबर्स अमेजिंग है। अपने ये बैचेस चल रहे हैं जो कि अनअकैडमी के platform पे चल रहे हैं। अनअकैडमी के platform पे आपको rupees two thousand, rupees three thousand per month पे कोई भी बैच को कितने भी टाइम के लिए एक्सेस करने का छूट मिलता है। आपको यहाँ पे इलेवन ट्वेल्थ के और ड्रॉपर्स के बैचेस में मैं बता दूँ ये सिलेबस कंप्लीट होने ही वाला है ना, कुछ समय में, कुछ ही हफ्तों में सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा। और उसके बाद हम एक रिवीजन कोर्स चालू कर रहे हैं, जंग ए जेई। एक रिवीजन कोर्स है बच्चों जंग ए जेई 23 एस्पिरेंट के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। इसकी एग्जैक्ट डेट अभी जस्ट अनाउंस होगी, but this is very going to be very soon. तो आपको एक लिंक मिलेगी डिस्क्रिप्शन में, उससे आप इस कोर्स की एक्सेस ले सकते हैं जब भी चालू होगा, उसके लिए आप रेडी रहें। ऑल स्टार क्रैश कोर्स भी अपना चालू हो रहा है, ये भी नवंबर टेंथ से चालू हो रहा है। ऑल स्टार क्रैश कोर्स में भी आप लोग आके अपना रिवीजन कर सकते हैं if you are 23 aspirant. And for access of all these various plans are there, बहुत सारे प्लान्स हैं। Rupees two thousand, three thousand per month तक में आपको सारे कोर्सेज की, सारे मटेरियल की एक्सेस, टेस्ट सीरीज़ की एक्सेस। कई बार आप लोग टेस्ट सीरीज़ के लिए अलग से पैसा देते हैं, नहीं देना है। UDAAN कोड से मैक्सिमम डिस्काउंट लेके इसे आप ले सकते हैं। आइकॉनिक Subscription में भी पर्सनल कोच की रेगुलर गाइडेंस वगैरह आपको मिलती है, UDAAN कोड से आप उसे ले सकते हैं। साथ ही साथ आपको अपने किसी भी अनअकैडमी सेंटर पे, Offline सेंटर से अपने कुछ चार सिटीज़ में और भी सिटीज़ में लॉन्च हो रहे हैं, उसमें आप अपनी सीट बुक कर सकते हैं विथ टेन परसेंट डिस्काउंट, है ना। इसके अलावा ये एक इंटरेस्टिंग इनिशिएटिव है यार, 23 एस्पिरेंट्स आपके लिए है ये। ये पी वाई क्यूज़ के बहुत सारे मॉक टेस्ट बना दिए अपन ने, फ्रीली एक्सेसिबल है ऐप, आप जाके उसको देख सकते हैं। 600 plus P Y Qs of last 10 years आपको ऐप पे मॉक टेस्ट की फॉर्म में मिलेंगे। वो मॉक टेस्ट सीरीज हर 23 एस्पिरेंट को करनी अब ज़रूरी है, है ना। लोग पूछ रहे थे ना रिसेंटली, तो ये एक फीचर आ गया है। इसके अलावा कम्पीट आप अनअकैडमी के ऐप पे ट्राई कर सकते हो, उस पर प्राइजेस जीत सकते हो। और यस, अपना अनसैट बहुत सारे बच्चों ने दिया है और उसके रिजल्ट्स आ चुके हैं, तो चेक कर लेना अपने रिजल्ट्स, बता देना अपनी स्पेशल क्लास में आके आपके क्या रिजल्ट्स रहे हैं and how do you feel about it. That is it from my side बच्चों। लव टू एवरीवन। होप आपको ये लेक्चर्स हेल्प कर रहे हैं, तो इनको लाइक करके शेयर करते रहें अपने दोस्तों में। कोई भी कंसर्न है आप अपने कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, साथ ही साथ स्पेशल क्लास में भी आके वार्तालाप कर सकते हैं। Thank you so much, love you all, take.